जय हिंद साथियों, उत्कर्ष परिवार में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। MPPSC Utkarsh चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आगे के प्रश्न हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं मॉडल पेपर सिक्स से संबंधित। और उससे पहले आप सबके लिए जानकारी है कि ये जो मॉडल पेपर की हमारी बुकलेट है ये मार्केट में अवेलेबल है। तो आप यदि परीक्षा से पहले दस बार परीक्षा देना चाहते हैं, ओ एम आर सीट पर प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस बुकलेट पर, ठीक है। चलिए एम पी जी के के क्वेश्चन जो आपके मॉडल पेपर सिक्स में थे उन्हें हमें सॉल्व करना है। क्या थे ये प्रश्न देखते हैं। तो पहला प्रश्न था, people of which of the following tribes consider their origin from Ravan. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति के लोग अपनी उत्पत्ति रावण से मानते हैं? तो कौन सी जनजाति इनमें से जो ये कहती है कि हमारी उत्पत्ति रावण से हुई है? तो कोरकू, तोड़ा, संथाल, मुंडा। साथियों इन जनजातियों में यदि मैं बात करूंगा तो कोरकू ट्राइब्स की बात करूंगा। क्यों कोरकू ट्राइब्स की बात करूंगा? कोरकू ट्राइब्स इसका निवास मध्य प्रदेश के मुख्यतः बैतूल और हम देखेंगे नर्मदापुरम, नर्मदापुरम जिले में भी। और नर्मदापुरम जिले में स्पेशली कहाँ पर? तो नर्मदापुरम जिले में स्पेशली ये महादेव पर्वत पर, महादेव पर्वत पर जहाँ पर क्या है, पचमढ़ी है, ठीक है, वहाँ पर ये निवास करती है। और ये जनजाति, क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, क्योंकि ये जनजाति साथियों मेघनाथ की पूजा करती है, मेघनाथ, मेघनाथ की पूजा करती है, मेघनाथ की पूजा करती है। और ये अपने आप को मेघनाथ का वंशज यानी कि रावण से अपनी उत्पत्ति मानते हैं। इनके गांव जो होते हैं, इनके गांव में एक खम्मा होता है, एक खम्मा लगा होता है जिसे क्या कहा जाता है, मेघनाथ खम्मा भी कहा जाता है, मेघनाथ खम्बा कहा जाता है। और इसी के निकट ये खम्ब स्वांग नृत्य भी करते हैं, खम्ब स्वांग, खम्ब स्वांग नृत्य। तो कुछ जनजाति में खम्ब स्वांग नृत्य प्रचलित है कोरकू जनजाति में। कोरकू जनजाति में ही चटकोरा, चटकोरा नृत्य भी, चटकोरा नृत्य भी इस जनजाति में क्या है, प्रचलित है, ठीक है। तो चटकोरा नृत्य हो गया, खम्ब स्वांग नृत्य हो गया, किस ट्राइब से संबंधित है? तो कोरकू ट्राइब से संबंधित है, ये ध्यान रखना। कोरकू ट्राइब्स जो कि मध्य प्रदेश के बैतूल और नर्मदापुरम के महादेव जो पहाड़ी क्षेत्र है, सतपुड़ा की पहाड़ियाँ, वहाँ पर निवास करती है। कौन सी जनजाति? कोरकू जनजाति। कोरकू जनजाति से सबसे प्रसिद्ध व्यक्तित्व कौन है? तो ध्यान रखना गंजन सिंह कोरकू, गंजन सिंह कोरकू। और गंजन सिंह कोरकू का संबंध किससे है भाई? तो गंजन सिंह कोरकू का संबंधित है घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह से। किससे? घोड़ा डोंगरी, घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह, जंगल सत्या सत्याग्रह, जंगल सत्याग्रह से संबंधित है कौन? तो गंजन सिंह कोरकू। किससे संबंधित है? घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह, जो कि कब हुआ था? उन्नीस सौ तीस में हुआ था। चले अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
जामा मस्जिद, जामा मस्जिद जिसे अरबी और संस्कृत लिपियों को शामिल करने वाली एकमात्र मस्जिद माना जाता है, यह मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? तो साथियों ये जो जामा मस्जिद है ये मध्य प्रदेश में किस स्थान पर है? तो ये मध्य प्रदेश में ध्यान रखना, ये मध्य प्रदेश के बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट में है। कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश के बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट में है। बहुत अच्छे से ध्यान रखना। यदि हम इस मस्जिद की बात करें तो आदिल शाह फारूकी ने, ठीक है, किसने? आदिल शाह, आदिल शाह, आदिल शाह फारूकी, आदिल शाह फारूकी ने, आदिल शाह फारूकी ने इस मस्जिद का क्या करवाया था? निर्माण करवाया था। ठीक है, किसने करवाया था भाई? आदिल शाह फारूकी ने इस मस्जिद का निर्माण करवाया था। यह बात भी आप बहुत अच्छे से ध्यान रखें। यदि हम बुरहानपुर की ही बात करेंगे तो ध्यान रखना, बुरहानपुर में हम बात करेंगे तो आपको मुमताज़ की प्रारंभिक कब्र मिलती है। मुमताज़ की, मुमताज़ की प्रारंभिक, प्रारंभिक कब्र भी मिलती है। ठीक है, प्रारंभिक कब्र मिलती है। हज़रत नोमान का मकबरा भी मिलता है। हज़रत नोमान, हज़रत नोमान का, हज़रत नोमान का मकबरा भी मिलता है, मकबरा भी मिलता है। यहीं पर आपको यदि हम देखेंगे दौलत खां लोदी का मकबरा भी मिलता है। दौलत खां, दौलत खां लोदी, दौलत खां लोदी का, दौलत खां लोदी का मकबरा भी मिलता है। ठीक है, यह बात भी ध्यान रखना। और यहीं बुरहानपुर में ही आपको काला ताजमहल, काला ताजमहल नामक नाम से प्रसिद्ध काला ताजमहल, जो कि किसका, तो ध्यान रखना कि यह अब्दुल रहीम खाने खाना के जो पुत्र थे शहनवाज, उसका मकबरा है। कौन? काला ताजमहल। तो बुरहानपुर की ये अन्य इमारतें भी ध्यान रखिएगा जो कि कहाँ पर हैं, बुरहानपुर में है। मुमताज़ की प्रारंभिक कब्र, हज़रत नुमान का मकबरा, दौलत खान लोदी का मकबरा, काला ताजमहल, और बुरहानपुर में है असीरगढ़ का किला। कौन सा किला भाई? असीरगढ़ का, असीरगढ़ का किला, असीरगढ़ का किला। बुरहानपुर को ही दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार कहते हैं। दक्षिण भारत, दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार, दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो ये बुरहानपुर को ही कहा जाता है। और दक्षिण भारत की कुंजी किसे कहते हैं? असीरगढ़ को कहते हैं। तो ये भी ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। आ, बादल भोई किस जिले से संबंधित है? तो भाई बादल भोई क्रांतिकारी रहे हैं और इनका संबंध मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से है। किस डिस्ट्रिक्ट से है इनका संबंध? तो ये मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से हैं। बादल भोई के नाम पर बादल भोई, बादल भोई आदिवासी, बादल भोई आदिवासी, आदिवासी, आदिवासी संग्रहालय, आदिवासी संग्रहालय, संग्रहालय ये कहाँ पर है? तो यह छिंदवाड़ा में ही है। ठीक है, छिंदवाड़ा में है। जबकि हम देखते हैं मध्य प्रदेश में जनजाति संग्रहालय कहाँ है? जनजाति संग्रहालय, जनजाति संग्रहालय कहाँ पर है वर्तमान में?
तो वर्तमान में जनजाति संग्रहालय है भोपाल में, ठीक है। जनजाति संग्रहालय कहाँ है? भोपाल में। लेकिन बादल भोई जनजाति संग्रहालय कहाँ है? छिंदवाड़ा। और ये क्रांतिकारी रहे हैं, ठीक है, बादल भोई, इनका संबंध मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से। नेक्स्ट देखेंगे, बाबा गरीबनाथ का मेला कहाँ लगता है? ठीक है, तो बाबा गरीबनाथ का मेला साथियों ये लगता है अवंतीपुर बड़ौदिया, जो कि शाजापुर में है। और शाजापुर में, शाजापुर में नेवज नदी पर, किस में लगता है? नेवज नदी पर लगता है। ये नाथ संप्रदाय, नाथ संप्रदाय से संबंधित है, नाथ संप्रदाय से संबंधित है। कहाँ लगता है? शाजापुर में लगता है, ठीक है, ध्यान रखना। किसका मेला? बाबा गरीबनाथ का मेला। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक मेले कहाँ लगते हैं? हम सभी जानते हैं सर्वाधिक मेले कहाँ लगते हैं? उज्जैन में लगते हैं, ध्यान रखेंगे। और यदि आपसे पूछा जाता है कि महाकुंभ, महाकुंभ मेला जो कि जनसंख्या के आधार पर सबसे ज़्यादा संख्या में लोग इसमें पहुंचते हैं, महाकुंभ का आयोजन कहाँ होता है? वो भी कौन सा महाकुंभ है? ये सिंहस्थ, सिंहस्थ महाकुंभ है, ठीक है, सिंहस्थ महाकुंभ है जो कि क्षिप्रा नदी के तट पर, क्षिप्रा नदी के तट पर राम घाट पर लगता है। कहाँ लगता है? तो ये लगता है साथियों उज्जैन में। कहाँ लगता है? उज्जैन में राम घाट पर लगता है महाकुंभ, तो इसे भी ध्यान में लेके चलिए। तो बाबा गरीबनाथ का मेला कहाँ लगता है? ये लगता है शाजापुर। यदि आपसे पूछा जाता है कि यदि आपसे पूछा जाता है हीरामन बाबा का मेला, हीरा, हीरामन बाबा, हीरामन बाबा, ठीक है, हीरामन बाबा का मेला कहाँ लगता है? हीरामन बाबा का मेला, ठीक है, तो ये कहाँ लगेगा साथियों? तो ये आपके ग्वालियर और गुना में लग रहा है। हीरामन बाबा का मेला ग्वालियर और गुना में लग रहा है, ठीक है, ग्वालियर और गुना में लग रहा है, ठीक है। रामजी बाबा का मेला कहाँ लग रहा है? रामजी बाबा, रामजी बाबा का मेला कहाँ लग रहा है? तो ध्यान रखना ये लग रहा है आपके नर्मदापुरम में लगता है, नर्मदापुरम में। और आपसे पूछता है कान्हा बाबा का मेला, तो ध्यान दीजिएगा कान्हा बाबा का मेला कहाँ लगता है? कान्हा बाबा का मेला ये हरदा के सोडलपुर में लगता है, ठीक है। तो रामजी बाबा का मेला नर्मदापुरम, कान्हा बाबा का मेला मेला हरदा, हीरामन बाबा का मेला आपको गुना ग्वालियर, ठीक है। हीरा भूमिया का, हीरामन बाबा या हीरा भूमिया भी कहते हैं इसे, है ना, तो ध्यान रखना ग्वालियर गुना। और उज्जैन में हम देखते हैं महाकुंभ लग रहा है, नेवज नदी पर शाजापुर में गरीबनाथ बाबा का मेला लग रहा है। नेक्स्ट देखेंगे मध्य प्रदेश में खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व। खिलाफत आंदोलन साथियों द्वितीय प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद ये भारत में स्टार्ट हुआ और मध्य प्रदेश में इसकी, इसका नेतृत्व किसने किया था? अब्दुल जफ्फार खान ने किया था। किसने किया था? अब्दुल जफ्फार खान ने, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं हरिशंकर परसाई का संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? हरिशंकर परसाई जी की यदि मैं बात करूंगा, हरिशंकर परसाई, हरिशंकर परसाई जी की यदि मैं बात करूंगा तो ध्यान दीजिएगा ये क्या थे? एक व्यंग्यकार। ये कौन थे? एक व्यंग्यकार थे, एक व्यंग्यकार थे। इनका संबंध मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम जिले से है, नर्मदापुरम जिले से, जिसका पुराना नाम क्या था? होशंगाबाद। होशंग शाह ने यहाँ पर होशंगाबाद, होशंगाबाद होशंग शाह ने यहाँ पर एक किले का निर्माण कराया था। नर्मदापुरम में इनका जन्म हुआ था हरिशंकर परसाई जी का। वसुधा, ठीक है, यदि हम देखें तो इन्होंने वसुधा और प्रहरी नाम की पत्रिकाओं का क्या किया था, संचालन किया था। किसका? वसुधा, वसुधा और प्रहरी, वसुधा एंड प्रहरी, प्रहरी नामक, नामक पत्रिका, ठीक है, पत्रिकाओं का, पत्रिकाओं का, पत्रिकाओं का संचालन किया था, संचालन संपादन किया था, संपादन, संपादन किया था, ये ध्यान रखना। वसुधा और प्रहरी नामक पत्रिकाओं का संपादन किया था। किसने किया था? हरिशंकर परसाई ने, ठीक है। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं साथियों, बिल्कुल एग्जाम में आ सकती हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, इनकी प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं? तो जैसे भूत के पाँव, भूत के पाँव पीछे, और जब भूत के पाँव पीछे हम देख लेंगे तो हमें क्या पहनना पड़ेगा? ताबीज। किसका? सदाचार का ताबीज। तो सदाचार का ताबीज, सदाचार, सदाचार का ताबीज भी इनकी क्या है, रचना है, ठीक है। ताबीज, जब लोग क्या हो जाएंगे, निठल्ले हो जाएंगे, तो निठल्लों की, निठल्ले, निठल्लों की डायरी, निठल्लों की डायरी लिखी जाएगी तो उसमें बताया जाएगा कि गणतंत्र, जब लोग निठल्ले हो जाएंगे तो गणतंत्र क्या होगा, ठिठुरेगा, तो ठिठुरता हुआ गणतंत्र, ठीक है, ठिठुरता, ठिठुरता हुआ, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, ठीक है, गणतंत्र भी इसी की रचना हो गई। तो भूत के पांव पीछे की बात करें, सदाचार के ताबीज की बात करें, ठीक है, या निठल्लों की डायरी की बात करें, ठिठुरता हुआ गणतंत्र की बात करते हैं, तो ये किसकी रचना है? हरिशंकर परसाई। रानी नागफनी की, रानी नागफनी की, नागफनी की कहानियाँ, ठीक है, रानी नागफनी की कहानियाँ, ये भी इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं, ठीक है। तो ये कुछ रचनाएं ध्यान रखना। हरिशंकर परसाई जी व्यंग्यकार थे, नर्मदापुरम होशंगाबाद से वसुधा प्रहरी नामक पत्रिकाओं का संपादन किया। रचनाएं भूत के पांव पीछे, सदाचार का ताबीज, निठल्लों की डायरी, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, रानी नागफनी कहानियां, हंसते हैं रोते हैं, ये इनकी क्या रही हैं, प्रसिद्ध रचनाएं रही हैं साथियों, ठीक है, ये ध्यान रखना। आंसर इसमें क्या हो गया, B is the right answer, क्योंकि नर्मदापुरम नहीं होशंगाबाद दिया है। भोपाल से हम देखेंगे मुल्ला रामू जी, मुल्ला रामू जी, मुल्ला रामू जी ये कहाँ से रहे? होशंगाबाद। इन्हें गुलाबी उर्दू का जनक माना गया है। गुलाबी, गुलाबी, गुलाबी उर्दू, गुलाबी उर्दू का जनक, गुलाबी उर्दू का जनक किसे माना गया है? तो गुलाबी उर्दू का जनक मुल्ला रामू जी को माना गया है, ठीक है, यह बात भी ध्यान रखना। और यदि हम बात करेंगे तो होशंगाबाद नर्मदापुरम से ही हम देखेंगे तो कौन आ जाएंगे आपके, ध्यान दीजिएगा, होशंगाबाद नर्मदापुरम से ही कौन आ जाएंगे, माखनलाल चतुर्वेदी जी भी आते हैं। माखन लाल, माखनलाल चतुर्वेदी जी भी आते हैं, चतुर्वेदी जी भी आते हैं। और यहीं से भवानी प्रसाद, भवानी प्रसाद, भवानी प्रसाद मिश्र भी आते हैं, बुनी हुई रस्सी वाले, ठीक है, भवानी प्रसाद मिश्र जी भी आते हैं, ठीक है। एक भारतीय आत्मा माखनलाल चतुर्वेदी जी कहते हैं। सतपुड़ा के घने जंगल किसकी रचना है? भवानी प्रसाद मिश्र जी की ही तो रचना है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। इसी तरीके से यदि आपसे पूछ ले कि गजानन माधव, गजानन माधव, गजानन माधव मुक्तिबोध, ठीक है, मुक्ति बोध का संबंध कहाँ से है? तो गजानन माधव मुक्तिबोध कहाँ से हैं? श्योपुर से हैं, ध्यान रखना ये श्योपुर से हैं। यदि आपसे पूछ ले कि आपके बालकृष्ण शर्मा नवीन, बाल कृष्ण, बालकृष्ण, बालकृष्ण शर्मा, बालकृष्ण शर्मा नवीन का संबंध कहाँ से है? तो ये ध्यान रखना इनका संबंध कहाँ से है? शाजापुर से है। कहाँ से है भाई? शाजापुर से है, ठीक है। आपसे पूछ ले कवि पद्माकर, ठीक है, कवि पद्माकर का संबंध कहाँ से है? तो ये पद्माकर कहाँ से हैं? सागर से हैं, ठीक है। आपसे पूछ ले कवि प्रदीप, कवि प्रदीप का संबंध कहाँ से है? तो कवि प्रदीप प्रदीप का संबंध कहाँ से है? तो ध्यान रखना इनका संबंध उज्जैन से है। तो लाइक इस तरीके से यदि प्रश्न आते हैं तो आपको बन जाने चाहिए, ठीक है। केशव, आचार्य केशव का जन्म कहाँ से हुआ, कहाँ हुआ था? तो आचार्य केशव का जन्म ओरछा में हुआ था दोस्तों। कहाँ हुआ था? ओरछा। लाइक इस तरीके से आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलो अगले प्रश्न की ओर आते हैं। ये प्रश्न हमारा हो गया। नेक्स्ट देखें, अलबरूनी ने अपने भौगोलिक विवरण, अलबरूनी कौन? अरबी, अरबी, ठीक है, अलबरूनी कौन? अरबी। और अलबरूनी अपने भौगोलिक विवरण में किसे डहाल का, डहाल का शासक कहा है, ठीक है। तो किसे कहा है भाई? यदि हम देखें तो गंग त्रिदेव, यानी कि गंगदेव किस वंश का? कलचुरी वंश का, कलचुरी, कलचुरी वंश का, कलचुरी वंश का, ठीक है। यदि हम देखेंगे तो अलबरूनी ने अपने भौगोलिक विवरण में, ठीक है, अलबरूनी ने अपने भौगोलिक विवरण में किसे डहाल का शासक कहा है? तो कलचुरी के गंगदेव को कहा है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और किस वंश का है गंगदेव? कलचुरी वंश का है। इसे यदि हम देखें गंगदेव को किसने पराजित किया था? राजा, ठीक है। यदि हम देखें परमार शासक, परमार शासक, परमार शासक राजा भोज ने, राजा भोज द्वारा, राजा भोज द्वारा ये क्या हुआ था? पराजित हुआ था। राजा भोज द्वारा पराजित हुआ था। कौन पराजित हुआ था? तो गंगदेव पराजित हुआ था, यह बात ध्यान रखना है, ठीक है। हम करें कलचुरी वंश की यदि हम बात करें लक्ष्मी कर्ण की, लक्ष्मी कर्ण या कर्णदेव की बात करें, लक्ष्मी कर्ण या कर्णदेव, तो इसे हिंद का नेपोलियन कहते हैं। क्या कहते हैं? हिंद का नेपोलियन, हिंद का नेपोलियन कहते हैं। अलबरूनी जिसकी रचना तहकीकात हिंद, ठीक है, किताब उल हिंद है, ठीक है, ठीक है, गजनवी के आक्रमण के समय भारत आया, ठीक है। अलबरूनी अपने भौगोलिक विवरण में, विवरण में गंगा, गंगात्रेय को डहाल का शासक कहा था, ठीक है।
निम्न में से किस क्रांतिकारी के संबंध पे पंजाब मेल कांड से है? पंजाब मेल कांड की यदि मैं बात करूं यहाँ पर तो ध्यान रखना, पंजाब मेल कांड ये कब हुआ था दोस्तों? पंजाब मेल कांड ये कब हुआ था? तो ये हुआ था 23 से 24 जुलाई, 23 से 24 जुलाई, 23 से 24 जुलाई 1919, यदि हम बात करें 1931, ठीक है, ये हुआ था। और हम देखें तो खंडवा रेलवे स्टेशन का संबंध है, खंडवा रेलवे स्टेशन पर ट्रेन रुकती है मध्यरात्रि में और इसमें तीन साथी चढ़ते हैं, ठीक है। एक चढ़ते हैं कौन, यदि हम बात करें तो दलपत राव, जो कि कहाँ से थे, जो कि भुसावल से थे, भुसावल से थे, भुसावल से थे, ठीक है, भुसावल से थे। यशवंत सिंह दमोह के, यशवंत सिंह, यशवंत सिंह, इनका संबंध मध्य प्रदेश में कहाँ से, दमोह से था। और फिर चढ़ते हैं कौन, देवनारायण त्रिपाठी, देवनारायण तिवारी, सॉरी देवनारायण, देवनारायण तिवारी, देवनारायण तिवारी, ये तीनों चढ़ते हैं, ठीक है, स्टेशन से, खंडवा रेलवे स्टेशन से ये तीनों चढ़ते हैं। और पंजाब मेल में किस ट्रेन से चढ़ चढ़ते हैं, किस ट्रेन में, पंजाब मेल में चढ़ते हैं। और पंजाब मेल में सफ़र करने वाले कैप्टन हेक्सल, हेक्सल, उनके साथी शाहीन, ठीक है, शाहीन और उनके शिकारी कुत्ते की ये क्या कर देते हैं, तीनों मिलके हत्या कर देते हैं साथियों, तीनों मिलके हत्या कर देते हैं, ध्यान रखना। और इसके बाद यदि हम देखें यशवंत सिंह और देवनारायण तिवारी को क्या होती है, फांसी। जबकि हम देखते हैं दलपत राव को क्या होती है, काला पानी की सजा, काला पानी, काला पानी की सजा, काला पानी की सजा ये किसे होती है, दलपत राव को होती है, दलपत, दलपत, दलपत राव, ठीक है, दलपत राव को काला पानी की सजा होती है, ठीक है। सो इसमें हम देखें ये तीनों तो शामिल थे, वन टू थ्री, दलपत राव, यशवंत सिंह, देवनारायण तिवारी। लाल बुद्ध प्रताप इसमें शामिल नहीं थे, लाल बुद्ध प्रताप शामिल नहीं थे। यदि यदि मैं लाल बुद्ध प्रताप की बात करूं तो लाल बुद्ध प्रताप, लाल बुद्ध प्रताप जो हैं ये किससे संबंधित हैं, तो ये संबंधित हैं सोहावल नरसंहार से। किससे, सोहावल, सोहावल नरसंहार से शामिल हैं, नरसंहार सोहावल हत्याकांड से संबंधित हैं। कौन, तो ये हैं आपके कौन, लाल बुद्ध प्रताप। कब की बात है साथियों, तो ये घटना है सोहावल नरसंहार कब का है, नाइनटी नाइनटीथ ऑफ जुलाई, ठीक है, 1938, ठीक है। किस जिले से संबंधित है, सतना, ठीक है, सतना माजन गांव में गोली चलाई गई थी अंग्रेज सैनिकों द्वारा, माजन, इसीलिए इसे माजन, माजन गोली कांड भी कहते हैं, माजन गोली कांड, माजन गोली कांड भी कहा जाता है। इसमें यदि हम माजन गोली कांड में बात करें तो इससे संबंधित है लाल बुद्ध प्रताप, लाल बुद्ध प्रताप, ठीक है, सोहावल नरसंहार, सोहावल रियासत को अंग्रेजों द्वारा विलय करने का विरोध कर रहे थे और इसी क्रम में, ठीक है, ये एक सभा करने जा रहे थे अपने साथी मंधीर पांडे के साथ, ठीक है, और यहाँ पे अंग्रेज सैनिकों द्वारा गोली चलाई गई, इनकी हत्या की गई, ठीक है। लाल बुद्ध प्रताप जो कि सोहावल नरसंहार से संबंधित है, ना कि पंजाब मेल कांड से संबंधित। नेक्स्ट देखें, मंडलिया, मांडलिया किस क्षेत्र का नृत्य है? मांडलिया की यदि हम बात करें साथियों तो ये निमाड़ क्षेत्र का नृत्य है, मुख्यतः महिलाओं द्वारा विवाह के अवसर पर किया जाता है, विवाह के अवसर, विवाह के अवसर पर किया जाता है। मालवा का कौन सा है प्रसिद्ध? तो मटकी है, ठीक है। मटकी के अलावा रजवाड़ी है, रजवाड़ी है और पतंग नाच है, पतंग नाच ये कहाँ के हैं? तो मालवा के हैं। बघेलखंड में हम बात करेंगे तो आप ध्यान देखिएगा, कलसा नृत्य होता है, कलसा नृत्य बड़ा प्रसिद्ध है, बिरहा नृत्य बड़ा प्रसिद्ध है, ठीक है, अटारी बड़ा प्रसिद्ध है, कहाँ पर? तो बघेलखंड में, ठीक है, बघेलखंड क्षेत्र में। यदि हम यहाँ पर निमाड़ की बात करें तो निमाड़ में, निमाड़ क्षेत्र में इसके अलावा कौन से नृत्य प्रसिद्ध हैं? जैसे गणगौर, गढ़गौर, गणगौर जिसमें शिव और पार्वती की पूजा की जाती है। और यदि हम बात करें काठी, इसमें पार्वती जी की एक मूर्ति बनाई जाती है जिसे काठी माता कहते हैं, लकड़ी की मूर्ति बनाई जाती है। इसमें काठी, काठी माता, काठी, काठी माता जिसके हाथ में होती है, काठी माता को जो हाथ में लेता है वो रजुल्या कहलाता है। क्या कहलाता है? रजुल्या, रजुल्या कहलाता है। जो भग, इसमें जो आराधक होता है, आराधक जो होता है काठी नृत्य में वो क्या कहलाता है? भगत कहलाता है, भगत कहलाता है, ठीक है। और जो थाली बजाता है, थाली जो बजाता है, थाली ये कहलाता है, थाली बजाने वाला खोरदार कहलाता है, खोरदार कहलाता है, खोरदार कहलाता है। तो ऐसे करके थोड़ा सा चीज़ें क्या रखेंगे, ध्यान में लेके चलेंगे, ठीक है। तो मंडलिया किस क्षेत्र का हो गया? निमाड़। यदि हम मध्य प्रदेश के राजकीय नृत्य की बात करें तो राजकीय नृत्य क्या है मध्य प्रदेश का? राजकीय नृत्य, राजकीय नृत्य क्या है मध्य प्रदेश का? ये है राई, ठीक है। और राई नृत्य प्रारंभ, राई नृत्य के मध्य में जो महिला होती है वो क्या कहलाती है? यदि हम देखें तो ये कहलाती है बेड़नी। क्या कहलाती है भाई? बेड़नी। इसका विराम अवस्था क्या कहलाती है? रांग, राई नृत्य की विराम अवस्था कहलाती है स्वांग। क्या कहलाती है भाई? स्वांग। और राई नृत्य की ही यदि बात करें तो इसमें वाद्य यंत्र कौन सा होता है? वाद्य, वाद्य यंत्र कौन सा होता है? तो वाद्य यंत्र इसमें उपयोग में लाया जाता है मृदंग। कौन सा वाद्य यंत्र होता है? तो मृदंग वाद्य यंत्र होता है राजकीय नृत्य राई में। जबकि हम देखते हैं मटकी, मटकी नृत्य को प्रारंभ करने वाली महिला क्या कहलाती है? मटकी नृत्य को जो महिला प्रारंभ करती है वो कहलाती है झेला। क्या कहलाती है? झेला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तिर, तिरहरी और गहोरा, गहोरा किस भाषा की उपबोली है? तिरहरी और गहोला, गहोरा की बात करें तो ये बघेली, गहोरा राजधानी भी रही है बघोलो, बघेलों की, तो तिरहरी और गहोरा ये किसकी उपबोलियां हैं? बघेली की है। बुंदेलखंडी की हम देखते हैं बनाफरी, बनाफरी जिसमें आला खंड की रचना की गई, आल्हा आला खंड की रचना की गई। और मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक, ठीक है, यदि हम बोलेंगे कि मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक, सर्वाधिक बोली जाने वाली बोली, सबसे ज़्यादा बोली जाने, बोली जाने वाली, बोली जाने वाली, बोली जाने वाली बोली की यदि हम बात करेंगे तो ये कौन सी है आपकी? बुंदेली ही है साथियों। कौन सी है? बुंदेली, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न देखते हैं। आ, अमीर इरादे गरीब इरादे निम्न में से किस साहित्यकार की रचना है? अमीर इरादे गरीबी इरादे ये माखनलाल चतुर्वेदी जी की रचना है साथियों। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? B is the right answer. क्या है answer? B is the right answer. यदि हम बात करेंगे यहाँ पर गरीब इरादे अमीर इरादे माखनलाल चतुर्वेदी, जिन्हें एक भारतीय आत्मा कहते हैं, एक भारतीय, एक भारतीय आत्मा कहा जाता है, एक भारतीय आत्मा कहा जाता है। इनका यदि हम बात करेंगे कि इनका जन्म कब हुआ तो फोर्थ ऑफ अप्रैल, चार अप्रैल, चार अप्रैल 1889 को इनका जन्म हुआ। कहाँ हुआ? बाबई में हुआ, ठीक है, जिसका नया नाम अब माखन नगर कर दिया गया है, अब माखन नगर कर दिया गया है। ये मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में है, नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, ये ध्यान रखना। माखनलाल चतुर्वेदी जी की यदि हम बात करेंगे तो इन्होंने एक पत्रिका का प्रकाशन किया, कर्मवीर, कर्मवीर पत्रिका का प्रकाशन 1919 से इन्होंने प्रारंभ कर दिया था। कहाँ से? जबलपुर से प्रारंभ कर दिया था, ये ध्यान रखना। इसके अलावा इनकी प्रमुख रचनाएं यदि हम देखें, रचनाएं यदि हम देखें तो हिम किरीटनी, हिम किरीटनी, हिम किरीटनी, हिम तरंगणी, जिसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, हिम, हिम किरीटनी, हिम तरंगणी, हिम तरंगणी। और इसके अलावा प्रसिद्ध रचना पुष्प की अभिलाषा, पुष्प की अभिलाषा, पुष्प की अभिलाषा भी इनकी क्या है, प्रसिद्ध रचना है, जो कि इन्होंने बिलासपुर जेल में लिखी थी दोस्तों। किस जेल में? बिलासपुर। तो आपसे पूछ सकते हैं कि माखनलाल चतुर्वेदी की वह रचना जो उन्होंने बिलासपुर जेल में, बिलासपुर जेल में लिखी थी, ठीक है, तो वो कौन सी है आपकी? पुष्प की अभिलाषा, ठीक है, ये इनकी क्या हो गई प्रमुख रचनाएं। इसके अलावा अमर राष्ट्र, पाँव पाँव, कृष्णा अर्जुन युद्ध, ये सब इन्हीं की रचनाएं हैं। तो ध्यान रखना कि माखनलाल चतुर्वेदी जी किस जिले से आते हैं? नर्मदापुरम से आते हैं। हरिशंकर परसाई को भी हम पहले ही देख चुके हैं। नेक्स्ट देखिए, संजय राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया? अब देखो मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में हम देखेंगे, मध्य प्रदेश में प्रोजेक्ट टाइगर, मध्य प्रदेश में पीटी, तो यदि हम देखें तो मध्य प्रदेश में फर्स्ट पीटी, फर्स्ट जो पीटी है वो कहाँ लागू हुआ था? कान्हा में। सेकंड पीटी कहाँ लागू हुआ था? पेंच में। थर्ड कहाँ हुआ था? बांधवगढ़ में, ठीक है, बांधवगढ़, ठीक है। फोर्थ कहाँ लागू हुआ था बांधवगढ़ के बाद? पन्ना।
और फिफ्थ किसमें हुआ था? तो सतपुड़ा, सतपुड़ा और सतपुड़ा के बाद फिर कहाँ लागू हुआ था? संजय डुबरी में। और अभी हाल ही में तेईस में हमने देखा एक नया बना दिया गया है Rani Durgavati, Rani Durgavati tiger reserve, Rani Durgavati tiger reserve, ठीक है, दो अभ्यारण्य को मिला के बनाया गया। तो कान्हा नेशनल पार्क फर्स्ट था कब? उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर। पेंच यदि हम देखेंगे तो नाइनटीन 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 नाइन्टी टू, ठीक है, बांधवगढ़ 1993, पन्ना 1994, सतपुड़ा 1999 और संजय कब है? 2008, रानी दुर्गावती जो कि आपके 2023 में टाइगर रिजर्व के रूप में बनाया गया है, ध्यान रखना। तो सात हो गए हैं, ठीक है, मध्य प्रदेश में प्रोजेक्ट टाइगर कितने हो गए? सात हो गए हैं। राता पानी कभी नहीं था, सिर्फ घोषणा की गई थी, कभी उसके लिए कोई आदेश पारित नहीं किया गया था। इसमें आंसर क्या हो जाएगा? D is the right answer. इसमें आंसर क्या हो रहा है? D is the right answer. Sanjay राष्ट्रीय उद्यान की यदि मैं बात करूंगा तो ध्यान रखना, संजय राष्ट्रीय उद्यान यह सीधी, सीधी और सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट में है, सीधी और सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट में है। इसकी स्थापना 1981 में नेशनल पार्क का दर्जा मिला था इसे, नेशनल पार्क का दर्जा मिला था इसे। और इसका विभाजन, इसका विभाजन भी हुआ है, इसका विभाजन भी सन 2000 में हुआ छत्तीस मध्य प्रदेश के विभाजन के साथ। और इसका जो हिस्सा छत्तीसगढ़ में है, छत्तीसगढ़ में जो इस इसका जो हिस्सा छत्तीसगढ़ में गया उसे किस नाम से जाना जा रहा है? गुरु घासीदास के नाम से, गुरु घासीदास के नाम से जाना जा रहा है, ठीक है। ये पॉइंट भी याद रखना, D is the right answer. Next देखें, निम्नलिखित कथनों पर विचार कर असंगत कथन का चयन करें। असंगत, इनमें से असंगत कौन सा है? मध्य प्रदेश में औसत वर्षा कितनी होती है? 112 सेंटीमीटर है, सही है, ठीक है। जबलपुर होशंगाबाद अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। समवर्षा एक समवर्षा 125 सेंटीमीटर की रेखा उत्तरी तथा दक्षिणी भागों को विभाजित करती है, ठीक है, उत्तरी और दक्षिणी भागों को विभाजित करती है। समवर्षा रेखा सीधी जबलपुर सिवनी से होकर गुजरती है, ठीक है। तो यदि हम इसमें देख रहे हैं साथियों, तो इसमें जो आंसर हमें प्रतीत हो रहा है वो केवल देखो, एक तो हम देखें मध्य प्रदेश में औसत वर्षा बिल्कुल ठीक है कि कितनी होती है, 112।
इसमें साथियों जो असंगत, तो ये तो सही था, ये तो सही था। होशंगाबाद तो होशंगाबाद दक्षिण पूर्वी क्षेत्र अधिक वर्षा वाले क्षेत्र में आते, जबलपुर अधिक वर्षा वाले क्षेत्र में नहीं आता, तो ये तो गलत होगा, ठीक है। ये यहाँ पर हम देखेंगे तो सेकंड वाला भी गलत है। सम वर्षा रेखा जबलपुर सीधी सिवनी से होकर गुजरती, ये चौथा सही है। इसमें जो असंगत हैं वो कौन से हैं? डी वाला क्या है? असंगत है, ठीक है, डी वाला असंगत है। नेक्स्ट देखें, लश्कर का मैदान निम्न में से किस पठार, लश्कर का मैदान किस पठार के, यदि हम देखेंगे निम्नलिखित में से किस प्राकृतिक भाग का उपविभाजन है। लश्कर का मैदान हमें कहाँ देखने मिलता है? यदि हम मध्य प्रदेश का मैप पे देखें, मध्य प्रदेश के मैप पर देखें तो लश्कर का मैदान जो है ये इस लोकेशन पर देखने मिलता है साथियों। लश्कर का मैदान ये इस लोकेशन, और यहाँ पे कौन सा प्राकृतिक प्रदेश है? मध्य भारत का पठार। कौन सा है? मध्य भारत का पठार, मध्य भारत का पठार। तो लश्कर का मैदान ग्वालियर के और मुरैना के आसपास वाला क्षेत्र है, तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? मध्य भारत का पठार, मध्य भारत के पठार प्राकृतिक क्षेत्र का ये भूभाग है लश्कर का मैदान, ठीक है। नेक्स्ट देखें, मध्य प्रदेश में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? मध्य प्रदेश में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो 15 नवंबर 1974 को यह मध्य प्रदेश में लागू हुआ। भारत में 72 में हुआ था, मध्य प्रदेश में कब हुआ था? 74 में, ठीक है। निम्न में से किस नदी का उल्लेख कालिदास ने अपनी रचना मेघदूत में, मेघदूत में तो हम देखें तो इन्होंने सोमोप्रभा कहा है, सोमो देवी सोमोप्रभा कहा है। सोमोप्रभा किसे कहा है? नर्मदा को कहा है, ठीक है। इन्होंने मेघदूत में अमरकंटक का उल्लेख भी किया है, अमरकंटक का उल्लेख भी किया है। लेकिन इन्होंने निर्विंध्या किसे कहा है? तो निर्विंध्या ध्यान रखना, ये इन्होंने कहा है किसे? पार्वती नदी को, ठीक है। पार्वती नदी की हम बात करेंगे तो पार्वती नदी इसका उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो इसका उद्गम स्थल आष्टा में है। कहाँ पर है? आष्टा, जो कि कहाँ आता है साथियों? सीहोर में आता है। और पार्वती नदी की हम बात करें तो ध्यान रखिएगा ये आपके नरसिंहगढ़ से भी होकर गुजरती है, नरसिंहगढ़ से होकर गुजरती है। पार्वती नदी की ही यदि हम बात करेंगे दोस्तों तो ये चंबल की सहायक है, चंबल की, चंबल की सहायक है, चंबल की सहायक नदी है, चंबल की सहायक नदी है कौन सी? तो पार्वती नदी। आष्टा के निकट इसका क्या होता है? आष्टा के निकट, आष्टा के निकट इसका क्या होता है? उद्गम। इसे कालिदास ने क्या निर्विंध्या के नाम से अपने मेघदूत में उल्लेख किया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है?
ताप्ती नदी की यदि हम बात कर रहे हैं, ताप्ती नदी, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, पयोष्णी भी कहते हैं, पयोष्णी, पयोष्णी भी कहते हैं। पयोष्णी अर्थात गर्म जल की नदी, गर्म जल की नदी, गर्म जल की नदी भी कहते हैं, ठीक है। यदि हम बात करेंगे ताप्ती नदी की तो ध्यान रखिएगा जो ताप्ती नदी है, ताप्ती नदी है इसे हम क्या कहते हैं तो सूर्यपुत्री भी कहते हैं, सूर्यपुत्री भी कहते हैं, सूर्यपुत्री भी कहते हैं। ताप्ती नदी की ही यदि हम बात करेंगे दोस्तों तो ध्यान रखिएगा पयोष्णी गर्म जल की नदी, ताप्ती नदी की भी बात करेंगे तो इसे सूर्य की पुत्री कहते हैं। ताप्ती का जो उद्गम है साथियों, उद्गम ये कहाँ पर है तो ये मुल्ताई में है। मुल्ताई में ताप्ती कुंड से होता है। मुल्ताई मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में आता है, बैतूल डिस्ट्रिक्ट में आता है। ताप्ती मध्य प्रदेश की चौथी सबसे लंबी नदी है, चौथी सबसे, चौथी सबसे बड़ी नदी है, चौथी सबसे बड़ी नदी है ताप्ती। ताप्ती पर ही हम देखते हैं कि बुरहानपुर है, बुरहानपुर, बुरहानपुर है, ठीक है, और नेपानगर है, नेपानगर, नेपानगर, बुरहानपुर, नेपानगर, भुसावल, ठीक है, भुसा, भुसावल, भुसावल, भुसावल और सूरत जैसे नगर, सूरत जैसे नगर ये ताप्ती नदी पर ही स्थित है। ताप्ती नदी पर ही हम देखेंगे कि आपको उकाई परियोजना मिल जाएगी। कौन सी परियोजना? उकाई परियोजना मिल जाएगी। और स्वाली बंदरगाह, स्वाली बंदरगाह, बंदरगाह जो कि इसके मुहाने पर गुजरात में स्थित है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या जा रहा है? इस प्रश्न का सही उत्तर जा रहा है B is the right answer, Multai is the right answer. Jana Pav से कौन सी नदी निकलती है? चंबल नदी निकलती है। कहाँ से? जाना पाव से, ठीक है। झाबुआ की पहाड़ियों में किस प्रकार की फसल पाई जाती है? देखो मध्य प्रदेश के कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, कृषि जलवायु, कृषि जलवायु, जलवायु क्षेत्र है, कृषि जलवायु क्षेत्र। और कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं मध्य प्रदेश में? ग्यारह कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। इसमें मध्य प्रदेश के पश्चिमी भाग में जो एक कृषि जलवायु क्षेत्र है जिसे कहते हैं झाबुआ की पहाड़ियाँ, झाबुआ की पहाड़ियाँ, झाबुआ की पहाड़ियाँ। अब इस रीजन में क्या होता है, वर्षा कम होती है, वर्षा कम होती है और मृदा हल्की काली मृदा मिलती है। कम वर्षा, कम वर्षा, अधिक वर्षा नहीं होती, वर्षा कम और हल्की काली मृदा, हल्की काली मृदा। तो काली मृदा कैसी रहती है? काली मृदा यदि हम देखें तो ड्राई रहती है हल्की, जिसकी वजह से कपास का अच्छा उत्पादन होता है यहाँ पे, है ना, क्योंकि रेनी सीजन में ही होता है, ठीक है। यदि हम देखेंगे तो खरीफ की फसल ही है ये। किसकी फसल है भाई? कपास खरीफ की फसल है, खरीफ की फसल है। और इस समय वर्षांत यहाँ पे कम होती है, जिससे और हल्की काली मृदा, जिससे यहाँ पे मृदा ड्राई रहती है और कपास की फसल अच्छी हो जाती है। तो कपास ज्वार का क्षेत्र है। कौन सा क्षेत्र है? कपास ज्वार का क्षेत्र है। तो झाबुआ की पहाड़ियों में किस प्रकार, किस प्रकार की, किस प्रकार का फसल उत्पादक क्षेत्र है, यह पूछा गया है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको क्या मिलना चाहिए? इसका आंसर आपका होना चाहिए कि यहाँ पर कपास ज्वार का क्षेत्र है। चलो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, मध्य प्रदेश में रेल सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, रेल सेवा आयोग ये कहाँ पर है साथियों? रेल सेवा आयोग का मुख्यालय भोपाल में है। रेल सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ है? भोपाल। जबकि हम देखते हैं पश्चिम मध्य रेलवे, पश्चिम मध्य रेलवे जिसकी स्थापना कब हुई? 2003 में हुई। पश्चिम मध्य रेलवे जिसकी स्थापना कब हुई? 2003 में हुई। कहाँ पर है? जबलपुर में है। जबकि हम देखेंगे railway university, railway university, university ये यूनिवर्सिटी प्रस्तावित है, कहाँ प्रस्तावित है? तो भोपाल में प्रस्तावित है। ठीक है, रेलवे यूनिवर्सिटी कहाँ प्रस्तावित है? भोपाल में। भोपाल में ही भारत का पहला निजी railway station Kamlapati, Kamlapati railway station भी है, कमलापति रेलवे स्टेशन भी है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं राजकीय पशु बारहसिंगा का वैज्ञानिक नाम। राजकीय पशु बारहसिंगा कौन सा है? रुबर्स डुबाउसेली है, रुबर्स डुबाउसेली है बारहसिंगा। ठीक है, और ये यदि हम देखें तो कान्हा नेशनल पार्क में मुख्यतः मिलता है। इसे 1981 में क्या किया गया है? 1981 में राजकीय पशु घोषित किया गया है। कान्हा नेशनल पार्क में मुख्यतः इसका संरक्षण होता है। कान्हा का गहना कहा जा रहा है किसे? रुवर्स डुबाउसेली, जो कि बारहसिंगा है। ठीक है, इसी कान्हा नेशनल पार्क ने जो लोगो जारी किया भूर सिंह दा बारहसिंगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र। तो मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र कौन सा है? सोहागपुर है। ठीक है, कौन सा है? सोहागपुर है, जो कि मध्य प्रदेश के शहडोल में आता है, शहडोल। ठीक है, शहडोल में आता है। सबसे मोटी, सबसे मोटी कोयला परत कौन सी है? सबसे मोटी कोयला, कोयला परत, सबसे मोटी कोयला परत ये कौन सी है भाई? तो सिंगरौली में है। कितनी मोटाई है? वन थर्टी सिक्स मीटर मोटाई है। मंडला में इस समय लौह अयस्क काफ़ी हो रहा है, लौह अयस्क, लौह अयस्क काफ़ी हो रहा है। कहाँ पर? मंडला में। उमरिया में जोहिला नदी क्षेत्र है, उमरिया कोयला क्षेत्र है, जो कि सबसे छोटा कोयला क्षेत्र है मध्य प्रदेश में, सबसे छोटा कोयला क्षेत्र है। ठीक है, ये ध्यान रखना। इसके अलावा यदि हम देखेंगे तो मोह पानी, मोह पानी, मोह पानी, ठीक है, पेंच नदी घाटी, कान्हन नदी घाटी, कान्हन नदी घाटी और तवा, ये मध्य प्रदेश में यदि हम देखेंगे तो ये दक्षिणी कोयला क्षेत्र के सतपुड़ा कोयला क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। सतपुड़ा कोयला क्षेत्र, सतपुड़ा कोयला क्षेत्र, सतपुड़ा कोयला क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। मध्य प्रदेश में जो कोयला मिलता है, मध्य प्रदेश में कोयला गोंडवाना चट्टानों में मिल रहा है, गोंडवाना काल की चट्टानों में मिल रहा है, गोंडवाना काल की चट्टानों में मिल रहा है। कौन सा कोयला मिल रहा है? तो ध्यान रखना बिटुमिनस, ठीक है, बिटुमिनस प्रकार का कोयला मिल रहा है। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, मध्य प्रदेश के किस जिले में सूती वस्त्र उद्योग की, किस जिले को सूती वस्त्र उद्योग की राजधानी कहते हैं? सूती वस्त्र उद्योग की राजधानी इंदौर को कहते हैं। सर्वाधिक सूती वस्त्र की मिल, सर्वाधिक सूती वस्त्र, सूती वस्त्र की मिल, सर्वाधिक सूती वस्त्र की मिल कहाँ पर है? तो ये इंदौर में ही है। इंदौर को ही हम देखेंगे वाणिज्य राजधानी भी कहते हैं, वाणिज्य राजधानी भी कहते हैं, वाणिज्य राजधानी भी कहते हैं। वैसे तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? मध्य प्रदेश की राजधानी, मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है भाई? भोपाल ही है। जबलपुर को हम न्यायिक राजधानी कहते हैं, मध्य प्रदेश की न्यायिक, मध्य प्रदेश की न्यायिक राजधानी, न्यायिक, न्यायिक राजधानी, राजधानी और संस्कारधानी, और संस्कार, संस्कारधानी ये किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं हम जबलपुर को, ठीक है। न्यायिक राजधानी, संस्कारधानी जबलपुर। इंदौर को सूती वस्त्र की राजधानी, क्योंकि सर्वाधिक सूती वस्त्र की मिल है, वाणिज्यिक राजधानी कहते हैं। भोपाल तो मध्य प्रदेश की राजधानी है ही, ठीक है। और ग्रीष्मकालीन राजधानी का दर्जा किसे प्राप्त है? ग्रीष्मकालीन, ग्रीष्मकालीन राजधानी ये मध्य प्रदेश में किसे कहते हैं, किसे कहते हैं? तो पचमढ़ी को कहते हैं, पचमढ़ी को दर्जा प्राप्त है। ऊर्जा राजधानी किसे कहते हैं? ऊर्जा राजधानी, ऊर्जा राजधानी किसे कहते हैं मध्य प्रदेश में? तो ये कहते हैं सिंगरौली को। किसे कहते हैं भाई? सिंगरौली को ऊर्जा राजधानी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। अब साथियों आप सबके लिए जानकारी है, mains test series, mains paper third, ठीक है, मैं आंसर राइटिंग, ये आपके लिए बैचेस उत्कर्ष लेकर आया है, आप जरूर आके इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। मध्य प्रदेश के किस जिले में, मध्य प्रदेश के किस जिले में एल्केलाइट कारखाना स्थापित है? एल्केलाइट कारखाना कहाँ है भाई? नीमच में है, ठीक है, नीमच में है। जबकि हम देखेंगे पहली शुगर मिल, पहली शुगर मिल कहाँ पर स्थापित हुई थी? तो रतलाम में स्थापित हुई थी। मध्य प्रदेश की पहली शुगर मिल रतलाम के जावरा में स्थापित हुई थी, ठीक है, ये ध्यान रखना। विदिशा के गंजबा सौदा, गंजबा सौदा, गंजबा सौदा में वनस्पति, वनस्पति घी उद्योग है, वनस्पति घी उद्योग है, ठीक है, है ना। ग्यारसपुर गंजबा सौदा वनस्पति घी उद्योग है। धार में पीथमपुर है साथियों, पीथमपुर, जिसे क्या कहा जाता है? भारत का डेट्रॉइट कहा जाता है। नेक्स्ट देखेंगे मध्य प्रदेश के किस जिले में एल्केलाइट कारखाना स्थापित है? एल्केलाइट कारखाना मैंने बताया अभी, यही प्रश्न किया, डबल रिपीट हो गया, नीमच में है। मध्य प्रदेश राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग की स्थापना कब की गई? अच्छा प्रश्न है, फटाफट से आंसर करके बताइए। पानी पीने का समय दे दिया करो यार। वर्ष 1990, 1990 मध्य प्रदेश राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग ये कब स्थापित हुआ था? 1990 में स्थापित हुआ था। साथियों ये जो प्रश्न रिपीट हुआ है इसमें शायद बाघ प्रिंट से संबंधित प्रश्न था, बाघ प्रिंट से संबंधित प्रश्न था। बाघ प्रिंट मध्य प्रदेश के धार जिले से, धार जिले से संबंधित है। बाघ प्रिंट का संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से? धार।
बटिक प्रिंट पूछता, बटिक प्रिंट, तो बटिक प्रिंट इसे भी जीआई टैग मिल गया है, ये उज्जैन से संबंधित है, ठीक है, ये ध्यान रखना, बटिक प्रिंट उज्जैन, बाघ प्रिंट धार, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, मध्य प्रदेश में कत्था बनाने का सबसे बड़ा कारखाना कहाँ है? तो ये बानमोर, बानमोर मुरैना में है, बानमोर मुरैना। वैसे मुरैना के अलावा शिवपुरी में भी कत्था बनता है, शिवपुरी में भी कत्था बनता है, ध्यान रखना। मालनपुर कहाँ पर है? मालनपुर भिंड का औद्योगिक क्षेत्र है और यहाँ पर लघु हथियार कारखाना है, लघु हथियार, लघु हथियार कारखाना, लघु हथियार कारखाना ये कहाँ पर है? तो ये मालनपुर में है। नेक्स्ट देखना, यदि हम बात करें कि I S O, I S, I S O, ठीक है, इंडियन स्टैंडर्ड, ठीक है, यदि हम देखें I S O प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाली देश की पहली ट्रेन बनी थी भोपाल एक्सप्रेस। भोपाल एक्सप्रेस वर्तमान में ये कमलापति से, कमलापति रेलवे स्टेशन से किसके बीच चलती है? हज़रत निज़ामुद्दीन, हज़रत निज़ामुद्दीन, निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन के मध्य चलती है, जो कि कहाँ है? दिल्ली में है। मध्य प्रदेश की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस भी कमलापति से हज़रत निज़ामुद्दीन के बीच चली थी, ये ध्यान रखना, भोपाल एक्सप्रेस। नेक्स्ट देखेंगे मध्य प्रदेश के प्रथम pro tem speaker. Pro tem speaker होता है साथियों, इसे राज्यपाल नियुक्त करता है, ठीक है। जैसे ही नई विधानसभा का सत्र जो होता है तो विधायकों को विधानसभा का सदस्य बनाने के लिए शपथ दिलानी होती है, और विधायकों को विधानसभा की सदस्यता की सदप, सद, शपथ कौन दिलाता है? प्रोटेम स्पीकर ही दिलाता है। प्रोटेम स्पीकर को शपथ राज्यपाल दिला देते हैं, नियुक्ति कर देते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। पहले प्रोटेम स्पीकर कौन थे? काशी प्रसाद पांडे जी। कौन थे? काशी प्रसाद पांडे जी। ये दूसरे विधानसभा अध्यक्ष भी बने थे, ध्यान रखना। और साथ ही साथ पहले विधानसभा उपाध्यक्ष यदि हम देखें तो बने थे काशी प्रसाद पांडे जी, और फिर ये दूसरे विधानसभा अध्यक्ष भी रहे थे काशी प्रसाद पांडे, ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट देखें, यदि हम बात करें तो निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव के पद पर रह चुके हैं, ठीक है, तो ध्यान रखना आरपी, आरपी नरहुन्ना ये रहे हैं, ठीक है। यदि हम देखेंगे तो आरपी नरहुन्ना रहे हैं, श्री एमपी श्रीवास्तव रहे हैं, आरपी नायक रहे हैं, एनडी ओझा कभी नहीं रहे हैं साथियों, एनडी ओझा कभी नहीं रहे हैं, तो आंसर इसमें क्या आ रहा है? D is a right answer, ठीक है। केवी कामत रहे हैं, ठीक है। फिर हम देखते हैं R R P Narhunna, M M P Srivastava, R P Nayak ये रहे हैं। कभी भी आर आर पी नरोन्हा तो कौन रहे? दूसरे रहे ना, इन्हीं के नाम पे प्रशासनिक अकेडमी है भोपाल में। फिर देखेंगे नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता को शपथ दिलवाने का काम कौन करता है? महाधिवक्ता आर्टिकल कौन सा है? महाधिवक्ता का आर्टिकल है 165। आर्टिकल 165 के तहत महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है, ठीक है, राज्यपाल करता है महाधिवक्ता की नियुक्ति, ये बात ध्यान में लेके चलेंगे, ठीक है। राज्यपाल महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है, ये बात आप बहुत अच्छे से ध्यान में लेके चलिएगा। वर्तमान में कौन है? प्रशांत सिंह। प्रशांत सिंह वर्तमान में क्या है? मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता कौन है? तो ये हैं प्रशांत सिंह है, ठीक है। पहले कौन थे? तो पहले ध्यान रखना एम अधिकारी। पहले कौन थे? एम अधिकारी थे, एम अधिकारी ये पहले थे, और अभी वर्तमान में कौन है? प्रशांत सिंह जबलपुर से हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखें, मध्य प्रदेश में विधानसभा सदस्य बनने के लिए न्यून, कहीं पर भी विधानसभा सदस्य बनने के लिए आयु क्या है? न्यूनतम आयु है 25 वर्ष, ठीक है। यदि हम बनेंगे, यदि हम देखें तो लोकसभा, लोकसभा के लिए भी न्यूनतम आयु कितनी होती है? 25 वर्ष। इसीलिए सीएम, सीएम, ठीक है, सीएम और पीएम बनने के लिए भी न्यूनतम आयु कितनी हो जाती है? 25 वर्ष। 30 वर्ष किसकी है? राज्यसभा की है, राज्यसभा की है। 35 वर्ष राष्ट्रपति, राष्ट्रपति और राज्यपाल की है, राज्यपाल की है, ठीक है। और 21 वर्ष किसकी है? तो नगरीय निकाय, नगरीय, नगरीय निकाय और पंचायती चुनाव, पंचायती, पंचायती चुनाव के लिए कोई भी सरपंच का चुनाव 21 वर्ष में लड़ सकता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। नेक्स्ट देखें, आ, अफ्रीका महाद्वीप से किस देश से, अफ्रीका महाद्वीप के किस देश से पालपुर कुनो राष्ट्रीय उद्यान में 17 सितंबर नरेंद्र मोदी जी का क्या था जन्मदिवस, और नामीबिया से 8 चीते लाए थे हम साथियों, 8 चीते लाए थे, जिसमें हम देखते हैं 5 क्या थे, 5 क्या थी मादा, 5 मादा और 3 क्या थे नर, 3 नर। एक मादा का नाम मोदी जी ने रखा था जिसका नाम था आशा। बाद में हम देखें तो दक्षिण अफ्रीका से अट्ठा-, अठारह फरवरी, अठारह फरवरी, अठारह या उन्नीस फरवरी 2023 को दक्षिण अफ्रीका से कितने, तो ध्यान रखना 12 चीते और लाए गए, 12 चीते लाए गए जिन्हें सीएम शिवराज सिंह चौहान ने छोड़ा था, ठीक है, सीएम शिवराज सिंह चौहान ने छोड़ा था। वो साउथ अफ्रीका से आए थे 18 फरवरी, ये 18 और 19 फरवरी है 2023 को दक्षिण अफ्रीका, लेकिन 17 सितंबर को कहाँ से आए थे? नामीबिया से। कितने आए थे? 8। मध्य प्रदेश के, अच्छा कूनो नेशनल पार्क में आए थे, पालपुर कूनो नेशनल पार्क ये मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है। किस में है भाई? श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे मध्य प्रदेश के किन शहरों में पुलिस कमिश्नरी सिस्टम लागू हुआ? 9 से 10 दिसंबर, 9-10 दिसंबर 2021 को मध्य प्रदेश के इंदौर और भोपाल, ठीक है, उपरोक्त दोनों, ठीक है, दोनों में कमिश्नरी सिस्टम लागू हो गया था साथियों 2021 दिसंबर 2021। डिंडोरी जिले की किस महिला को संयुक्त राष्ट्र महासंघ में भाषण, ठीक है, दिया है? रेखा पंद्राम ने दिया है। किसने दिया है? रेखा पंद्राम ने दिया है, ठीक है। देश का पहला ड्रोन स्कूल, पहला ड्रोन स्कूल खुला है, ठीक है, या खुल गया है, कहाँ पर खुल गया साथियों? ग्वालियर में खुल गया है। ड्रोन मेला भी आयोजित हुआ था, ड्रोन मेला भी कहाँ आयोजित हुआ था? ग्वालियर में। ड्रोन स्कूल भी कहाँ ओपन हो गया है? ग्वालियर में ओपन हो गया। अब देखें यदि हम बात करें तो prelims batch targeted 2024 starting 4 जनवरी, prelims test series ये भी 1 दिसंबर से वापस से 2023 के लिए स्टार्ट हुई है। एफ एल टीज़ है, आप डेली दे सकते हो। यूपीएससी प्रीलिम्स है स्टार्टिंग 4 जनवरी से, ठीक है, और ये प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज भी है 2024 के लिए जो कि 5 जनवरी से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो साथियों इसी तरीके से पढ़ते रहिए। अब आगे आपके पॉलिटी के क्वेश्चंस होंगे, मॉडल पेपर 6 के एमपी के क्वेश्चंस यदि आपको अच्छे लगे हैं तो कमेंट करके जरूर बताना, सेशन को लाइक करना, शेयर करना अपने सभी साथियों को। Thank you so much, जय हिंद।
नमस्कार दोस्तों, पेपर नंबर जो मॉडल पेपर है हमारा छठवां, उसका डिस्कशन चल रहा है। एक्सपर्ट के बाद मेरा नंबर है और मैं जो पेपर डिस्कस कर रहा हूँ उसमें दो सेगमेंट लेकर के चर्चा कर रहा हूँ। एक तो हमारी चर्चा होती है वो होती है पॉलिटी वाले सेगमेंट पर।
और दूसरी जो हमारी चर्चा होती है वो चर्चा होती है भाई कमीशन पर। ये बात चलते हैं भाई, सबसे पहले पॉलिटी वाला सेगमेंट उठाते हैं। पहला सवाल कौन सा था? अनुच्छेद तेरह के तहत किन किन सिद्धांतों के द्वारा मूल अधिकार के विरुद्ध विधियों का अल्पीकरण किया जाता है? यानी कि आर्टिकल तेरह के संदर्भ में सवाल है और आर्टिकल तेरह में क्या लिखा हुआ है कि मौलिक अधिकारों से असंगत और अल्पीकरण की विधियां। देखते हैं भाई क्या क्या लिखा हुआ है। पृथक्करण का सिद्धांत, असंगत और अल्पीकरण में पृथक्करण का मतलब होता है कि संसद, जो संसद होती है और संसद के साथ में या तो कार्यपालिका होती है, तो संसद या जो कार्यपालिका के जो विधान होते हैं वो मौलिक अधिकारों से असंगत और अल्पीकरण होने पर शून्य हो जाते हैं। अधित्यजन्य का सिद्धांत, इसका मतलब डॉक्ट्रिन ऑफ वेवर, इसका मतलब ये होता है कि फंडामेंटल राइट्स को फंडामेंटल राइट्स को आप छोड़ नहीं सकते, छोड़ नहीं सकते। ये भी आर्टिकल तेरह बताता है कि आपको छोड़ने का अधिकार नहीं होगा नागरिकता की तरह, नागरिकता छोड़ सकते हैं। आच्छादन का सिद्धांत, एक्लिप्स होता है, इसका मतलब ये होता है कि संविधान लागू जब हुआ तो उससे पहले की वो विधियां छन करके अंदर आ गई जो असंगत और अल्पीकरण की नहीं है, और जो असंगत और अल्पीकरण की विधियां हैं वो स्वतः ही छन गई हैं और बाहर हो गई हैं। ये तीनों का संबंध किससे है भाई? आर्टिकल नंबर तेरह से। अगला सवाल ले लेते हैं, यानी कि अनुच्छेद पंद्रह में कौन सा विभेद उल्लेखित नहीं है? तो इसमें पांच प्रकार के विभेद लिखे हुए हैं, मूल वंश, धर्म, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं होगा, यानी कि स्वतः ही जन्म स्थान लिखा हुआ है, क्षेत्रीयता नहीं लिखा हुआ है, तो ये इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। मूल वंश लिखा हुआ है और धर्म लिखा हुआ है, ये बात। अगले सवाल पर चलते हैं भाई। उच्चतम न्यायालय की पीठ को नई दिल्ली के अतिरिक्त अन्य स्थान पर सुनवाई के लिए किसकी अनुमति से, किसकी अनुमति की आवश्यकता होगी? यानी कि अगर सुप्रीम कोर्ट को दिल्ली के बाहर अपनी बैठक आयोजित करनी है तो इस बैठक को आयोजित करने के लिए उनको किससे अनुमति लेनी पड़ेगी? भारत के राष्ट्रपति से अनुमति लेकर के भारत के बाहर भी सुप्रीम कोर्ट को आयोजित कर सकते हैं। और ऐसा लिखा हुआ है आर्टिकल 130। कल के दिन भूकंप वगैरह आ जाए, कुछ नुकसान हो जाए, तो दिल्ली के बाहर भी सुप्रीम कोर्ट की बेंच बैठ सकती है। हाई कोर्ट के न्यायाधीशों के संदर्भ में, योग्यता से संदर्भ में सत्य कथन को छांटना है। उल्लेख अनुच्छेद 219 में किया गया है, योग्यता गलत लिखा हुआ है भाई। इसके बाद में बासठ वर्ष की आयु पूरी ना की हो, नहीं भाई मैक्सिमम नहीं लिखी हुई है, और सॉरी मैक्सिमम यानी कि बासठ वर्ष की आयु पूरी ना की हो, ये सही लिखा हुआ है।
और इसके बाद में भारत के राज्य क्षेत्र में ये गलत लिखा हुआ है और इस वजह से इसके जो कथन है या सॉरी तो इसका जो योग्यता संबंधी प्रश्न है वो योग्यता संबंधी प्रश्न 219 हो जाएगा और बासठ वर्ष हो जाएगा और इस वजह से इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, इसका आंसर हो जाएगा, सॉरी इसका आंसर हो जाएगा केवल दो, केवल दो, यानी कि बी आंसर सही हो जाएगा ये बात। इसके बाद में आर्टिकल 219 में नहीं है भाई, 217 में है। इसके बाद में अगला देखिए भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्राम न्यायालय अधिनियम, यानी कि ग्राम न्यायालय अधिनियम, ग्राम न्यायालय अधिनियम को मोबाइल कोर्ट भी बोला जाता है भाई, मोबाइल कोर्ट भी बोला जाता है, यानी कि इसको चलित न्यायालय भी बोलते हैं। और चलित न्यायालय के साथ में इसके लिए जो अधिनियम है वो किसने पारित किया था भाई, संसद ने पारित किया था। कब पारित किया था, 2008 में। और इस वजह से आंसर क्या हो जाएगा, C is the right answer, यानी कि 2008। अगला हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। एक बात और जो आपको याद रखनी चाहिए, ग्राम न्यायालय के निर्णय के खिलाफ छह माह के भीतर आप क्या कर सकते हैं भाई, अपील कर सकते हैं। और इसमें दीवानी और फौजदारी, दीवानी और फौजदारी दोनों ही मामलों को क्या किया जाता है भाई, सुना जाता है। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? अंतर्राज्यीय परिषद ये सुमेलित नहीं है क्योंकि दो सौ तिरसठ में इसका उल्लेख है आर्टिकल में। इसके बाद में केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण आर्टिकल 323 से ये सुमेलित है। वित्त आयोग आर्टिकल 280 में है, ये भी सुमेलित नहीं है। इसके बाद में निर्वाचन आयोग 324 में है, ये भी सुमेलित नहीं है। इस वजह से इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, इसका आंसर हो जाएगा बी। अगले सवाल पर चलते हैं भाई, केंद्र राज्य संबंध से संबंधित समिति नहीं है, तो राजमन्नार समिति है, बिल्कुल सही बात है। सरकारिया समिति है, ये भी ठीक है। पुंछी समिति है, तो आंसर क्या हो जाएगा, तारकुंडे समिति संघ राज्य संबंधों से संबंधित नहीं है। इसके लिए प्रशासनिक आयोग भी बना उन्नीस सौ छाछठ में, प्रशासनिक आयोग, इसका भी संबंध है 1966 से। और साथ में द्वितीय प्रशासनिक आयोग बना वीरप्पा मोइली की अध्यक्षता में 2005 में। अगला सवाल, MPPSC कुछ जानकारी दे देते हैं कि कोर्सेस अवेलेबल हैं बोथ ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड में। MPPSC फाउंडेशन जो हमारे बैचेस हैं उसमें ऑफिसर बैच है टारगेट प्री प्लस मेंस 2024 4 दिसंबर से क्या हो रहा है भाई, स्टार्ट हो रहा है। वन ईयर बैच है प्री प्लस मेंस और इंटरव्यू का 11 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। थ्री ईयर फाउंडेशन जो बैच है pre plus mains plus interview के साथ में, वो आफ्टर ट्वेल्थ के लिए, और साथ में इसके फीचर्स देख लीजिएगा, सेपरेट बैच है हिंदी और इंग्लिश के, और इसके बाद में एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी के साथ में एनसीईआरटी बेस्ड आपका कोर्स है और साथ में अपडेटेड नोट्स हैं जो आज के पैटर्न के हिसाब से हैं। अगला देखो भाई, अब आ जाएंगे कमीशन के सवाल। कमीशन में देख लीजिए भाई, निम्नलिखित में से किस कानून के तहत राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण को नागरिक मामलों की सुनवाई का अधिकार दिया गया है? तो जो 2010 में हरित न्यायाधिकरण स्थापित हुआ था उसके बारे में देख लीजिए भाई। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 इसको दिया गया अधिकार। जैव विविधता अधिनियम 2002 पारित हुआ, उसमें दिया गया है। वायु प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम 1981। तो आंसर क्या हो जाएगा भाई? D is the right answer, ये बात। अगला देखो भाई, संसद सदस्य की अयोग्यता से संबंधित निर्वाचन विवाद पर निर्णय कौन लेता है? तो कौन लेता है भाई? संसद की अयोग्यता से संबंधित निर्वाचन विवाद पर निर्णय कौन देता है? तो निर्णय देते हैं संसद की सदस्य अयोग्यता से संबंधित निर्वाचन विवाद पर। संसद सदस्य की अयोग्यता से संबंधित निर्वाचन विवाद पर सलाह कौन देता है? क्योंकि राष्ट्रपति तो है नहीं, तो यहां पर थोड़ा सा मॉडिफाई कर लीजिए। और सलाह देते हैं कौन देता है भाई? निर्वाचन आयोग। अच्छा ठीक है भाई, ठीक है ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शन है ना, डी ऑप्शन है, निर्वाचन आयोग की परामर्श के बाद में राष्ट्रपति। आर्टिकल कौन सा हो जाएगा? आर्टिकल 103 हो जाएगा। अगला सवाल देख लीजिए भाई, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन द्वारा राज्य निर्वाचन आयोग के गठन का मार्ग प्रशस्त हुआ? वैसे तिहत्तरवां संविधान संशोधन है, क्योंकि आर्टिकल आर्टिकल 243 के में लिखा हुआ है, लेकिन प्रशस्त किससे हुआ? दोनों से हुआ, तो इस वजह से ए और बी दोनों का आंसर हो जाएगा। अगला देखो भाई, किस अधिनियम के अंतर्गत संघ लोक सेवा आयोग का गठन किया गया? तो जो संघ लोक सेवा आयोग अधिनियम है, संघ लोक सेवा आयोग अधिनियम का गठन कब किया गया था? 1935 के अधिनियम से। वैसे केंद्रीय लोक सेवा आयोग कब स्थापित हो गया था? 1926 में, लेकिन संघीय जो लोक सेवा आयोग बने वो बने 1935 के अधिनियम से। अगला, किस अनुच्छेद में यह प्रावधानित है कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों और कर्मचारियों के वेतन भत्ते, पेंशन व अन्य खर्चे राज्य की संचित निधि से भारित होंगे? तो ये स्वतः ही है आर्टिकल नंबर 22 से, जहां पर कहा गया है कि संचित निधि से क्या होंगे, भारित हो जाएंगे, ये बात। अगले सवाल पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में उपस्थित रहता है? स्वतः ही क्या हो जाएगा? सीएजी कैग हो जाएगा। और इसमें सदस्यों की संख्या कितनी होती है भाई? 22 होती है, 22 होती है, जिसमें से 15 लोकसभा से होते हैं और 7 कहां से होते हैं भाई? राज्यसभा से। अगला सवाल देखिए, नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान अध्यक्ष है डॉक्टर सुमन के बेरी। तो सुमन के बेरी, और पहले कौन थे? अरविंद पनगड़िया। अरविंद पनगड़िया पहले अध्यक्ष थे। नियुक्ति कौन करता है भाई? नियुक्ति करते हैं प्रधानमंत्री।
अगला देखिए भाई, राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों से संबंधित विकल्प। राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य पुनः नियुक्ति के पात्र होते हैं, बिल्कुल सही बात है। वेतन भत्तों और सेवा शर्तों का निर्धारण राज्य सरकार करती है, बिल्कुल सही बात है। इन्हें राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की तरह पद से हटाया जाता है, ये भी सही है। और आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। अगला सवाल, केंद्रीय सूचना आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो केंद्रीय सूचना आयोग, दरअसल केंद्रीय सूचना आयोग का मतलब ये है कि जो व्यक्ति है, जो नागरिक है, उसको जानकारी प्राप्त करने का अधिकार होना चाहिए, जो उसके सामने व्यवस्थाएं चल रही हैं। तो आर्टिकल 21 में प्राण एवं दैहिक इसको मिलाया गया और साथ में अनुच्छेद उन्नीस एक ए विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत, इस वजह से इसमें क्या शामिल हो जाएगा, दोनों ही शामिल हो जाएगा। ये रही आज के क्लास के हमारी डिस्कशन। मैं अगले एक्सपर्ट ज्योग्राफी के सर को बुलाना चाहूँगा और वो आएँ और पैनल को संभालें और आपके डिस्कशन को आगे बढ़ाएं। मैं आपसे विदा लेता हूं, अगले टेस्ट डिस्कशन के साथ में मैं शामिल होऊंगा। नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि मॉड्यूल नंबर जो छह का पेपर था ये आपका बहुत अच्छा गया होगा। ज्योग्राफी के जो क्वेश्चन इसमें आए वो बहुत डायनेमिक थे, अलग अलग एंगल से लिए थे और भूगोल की तैयारी आपके पुराने पांच प्रश्नों में भी बहुत अच्छी रही है। ऐसी मेहनत करिए और इन the case यदि कोई प्रश्न गलत हुआ है तो उसको देखिए क्यों गलत हुआ है, उसके डिटेल डिस्क्रिप्शन की बात शुरू करते हैं। पहला पॉइंट था, निम्नलिखित युग्मों को करेक्ट कौन सा है, इसको करेक्ट सेट करना है आप सभी को। Bhagirathi and Alaknanda, Dhauli Ganga and Vishnu Ganga, Alaknanda and Pindar Ganga and the last one Alaknanda and Mandvi. The rivers connect with each other and which Prayags. तो द भागीरथी और अलकनंदा क्या देवप्रयाग में मिलती है? बिल्कुल सही बात है। धौली गंगा और विष्णु गंगा क्या जोशी मठ से निकलती हैं? बिल्कुल सही बात है, और विष्णु प्रयाग में मिलती हैं। तो जोशी मठ से निकलती हैं और कहां पर मिलती हैं? तो ये विष्णु प्रयाग में जाकर मिलती हुई नजर आती हैं। तो विष्णु प्रयाग में मिलती हैं, ये भी परफेक्ट करेक्ट स्टेटमेंट है, ये भी सही था। अलकनंदा और पिंडार गंगा क्या विष्णु गंगा मिलती हैं? जी नहीं, ये विष्णु प्रयाग में नहीं मिलती हैं। ये कहां पर मिलती हैं? तो ये कर्ण प्रयाग में मिलती हुई नजर आती हैं। And the last one Alaknanda और मंदाकिनी रुद्र प्रयाग में मिलती हैं, ये बात भी करेक्ट है। It means इसका जो सी ऑप्शन है वो गलत है। तो आंसर होगा one two and four. It means इसका जो बेस्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। एक दो और चार इसका करेक्ट आंसर दिखता है। तो अठारह का आंसर क्या हो जाएगा? तो अठारह का आंसर हो जाएगा बी। अगले प्रश्न में चलते हैं, उन्नीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य नहीं है? Which is not a correct, which is not a correct statement.
एन्नोर एक निजी क्षेत्र का पहला बंदरगाह है। Ennore is the first port built by the private sector, definitely ये सही बात है। मुंबई सबसे बड़ा नेचुरल पोर्ट है, बिल्कुल सही है, ये वाली बात भी सही है। तूतीकोरिन पूर्व का वेनिस कहलाता है, Tuticorin called the Venice of the east, जी नहीं, ये किसे कहा जाता है? तो ये तो कहा जाता है कोच्चि को, कोच्चि केरला को कहा जाता है, पूर्व का वेनिस कहा जाता है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। जबकि मरमू गोवा जुआरी नदी पर स्थित है और कहां पर है? गोवा में है। तो ये वाला ऑप्शन भी परफेक्ट सही है, ये ध्यान रखना है। It mean सी जो ऑप्शन है, ये ऑप्शन क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, इसका ध्यान रखना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, जो परफेक्ट है। आगे देखिएगा, आपके लिए लगातार उत्कर्ष क्लासेस नए नए बैच लॉन्च कर रहे हैं, जिसमें मैथ्स टेस्ट सीरीज 2023 को ध्यान में रखते हुए 4 जनवरी से, आंसर राइटिंग बैच भी 4 जनवरी से, मेंस पेपर 3, यदि आपका पेपर 3 में थोड़ी कठिनाई है तो केवल 3 के लिए 8 जनवरी से बैचेस रहेंगे। ये बैच सेपरेट होंगे, इंग्लिश हिंदी अलग अलग होंगे। एक्सपीरियंस और बिगेस्ट फैकल्टी, जो आपको सबसे एक्सपीरियंस फैकल्टी ये आपको पढ़ाएंगी। NCERT based foundation study plan होगा जो 3 ईयर के लिए बेस होगा। अपडेटेड नोट्स और लेटेस्ट पैटर्न पर डिटेल्ड ये बात रहेगी। इसके लिए आप ये क्यूआर कोड करके या उत्कर्ष ऐप पर जाकर उत्कर्ष के नंबर पर कॉल करके या सेंटर पर विजिट करके इसकी डिटेल ले सकते हैं। अगले प्रश्न में चलते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट को सेकंड स्टेटमेंट से ऐड करना है, ये तभी बनेगा। इनमें से कोई भी एक यदि आपने सुना है ना तो इसको कर लेंगे। देखो कैसे होता है, वीरानम, ओस्मानसी, तवा वोहोर और नाको। एक तरफ लिखा हुआ है हिमाचल, तमिलनाडु, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश। अब तवा नहर कहां पर है भाई? मध्य प्रदेश में। तो तवा से जोड़ो मध्य प्रदेश, 3 का 4, तो सी का क्या हो जाएगा? 4। तो सी का 4 यहां पर लिखा हुआ है, it means एक जगह पर ही 4 लिखा हुआ, तो आंसर हो जाएगा ये। तो वीरानम कहां पर है? तमिलनाडु में है। ओस्मान कहां पर है? तो ओस्मान दिखाई देता है अभी तमिल तेलंगाना में। तवा नहर कहां पर है? तवो नहर तो मध्य प्रदेश में। और नाको कहां दिखाई देता है? तो हिमाचल प्रदेश में। तो ऐसे बिल्कुल सरल क्वेश्चन भी होते हैं कई बार जिनको आसानी से किया जा सकता है और बनना चाहिए। ये सबसे सरल क्वेश्चन होते हैं जो आपको क्या लेकर आते हैं, आपके लिए कॉन्फिडेंट लेकर आते हैं। आगे चलते हैं। सो लमाहो जो झील है वो इंडिया के किस स्टेट पर स्थित है? तो भाई सिक्किम जो है, ये सिक्किम स्टेट में एक ग्लेशियर है, इस ग्लेशियर का नाम है जेमू ग्लेशियर। इसी जेमू ग्लेशियर से एक रिवर निकलती है जिसका नाम है तीस्ता रिवर, और तीस्ता रिवर का ओरिजिन इसी सो लहामो झील से होता हुआ नजर आता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? B, Sikkim is the best answer. इसके अलावा आप याद रखिएगा यहां पर दो दर्रे भी उपस्थित हैं, यहां दो पास हैं। इन पासों के नाम यदि आप देखें तो एक का नाम है नाथुला और दूसरे का नाम है जेलेपला। तो नाथुला और जेलेपला जो पासेस हैं ये भी कहां है? सिक्किम में है, जहां से चाइना का माल इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, किन दो पर्वत श्रेणियों के बीच कश्मीर वैली लोकेट करती है? तो Kashmir valley basically located which mean, तो देखिए Karakoram, Ladakh, Zanskar, they are K L Z. इसके बाद नंगा पर्वत से लेकर नामचा बुरवा तक, ये नंगा पर्वत से लेकर नामचा बुरवा तक यदि आप देखेंगे तो इसे कहा जाता है ग्रेट हिमालय। इसके बाद पीर पंजाल और धौलाधर, पीर पंजाल, धौलाधर, नागटिब्बा एंड महाभारत। और लास्ट में आती है, जो सबसे लास्ट में है, इसे कहा जाता है शिवालिक रेंज। तो ये पीर पंजाल और ग्रेट हिमालय, इनके बीच में ही जो वैली है, इस वैली को कहा जाता है कश्मीर घाटी। इस कश्मीर घाटी में क्या पाया जाता है? करेवा उत्पादित होता है, करेवा मृदा पाई जाती है, करेवा सॉइल मिलती है। और ये करेवा सॉइल किसके उत्पादन करती है? तो ये केसर के प्रोडक्शन के लिए फेमस नजर आती है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Great Himalaya and Pir Panjal. It means इसका जो बी ऑप्शन है वो बेस्ट यहां पर होता हुआ नजर आता है। अगला है, मूंगा रेशम की किस्म भारत के किस राज्य में होती है? Munga is a variety of silk, it the state mainly found in which area? जो मूंगा सिल्क है ये कहां पाई जाती है? तो भाई मूंगा, मलबरी, टसर, ये सभी रेशम की प्रजातियां हैं या रेशम के प्रकार दिखते हैं। जो सबसे ज्यादा इनमें से जो मूंगा रेशम है ये कहां होता है? असम के रीजन में होता हुआ नजर आता है। ठीक है, तो ये बहुत काम का प्रश्न था। अगला जो था वो ग्रासलैंड से संबंधित क्वेश्चन था। लानोस, कैंपोस और सेलवास, इनमें से कौन किससे जुड़ा हुआ है ये आपको बताना है और इसको सेट करना है। लास्ट में है ये सेलवास नहीं है, यहां पर ये रहेगा सवाना। ठीक है, तो ये क्या है, इसको पढ़ना है सवाना। तो बताओ इनमें से सवाना ग्रासलैंड कहां पाई जाती है? अफ्रीका में। अब इनमें से अफ्रीका कहां लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है ईस्ट अफ्रीका। तो डी का आंसर हो जाएगा ए। अब डी में ए कहां लिखा हुआ है? ये दोनों। It means ये ऑप्शन और ये ऑप्शन तो यहां से गलत हो गया। और क्या बनता है? तो लानोस, कैंपोस, सेलवास, ये सभी चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो यदि हम लानोस और कैंपोस की यदि हम डिटेल व्याख्या करें तो लानोस, कैंपोस जितने भी ग्रासलैंड दिखाई देते हैं ना, ये कहां दिखते हैं? तो भाई ये ठंडे घासलैंड है। जैसे लानोस की यदि हम बात करेंगे तो लानोस उत्तर में पाए जाते हैं। यदि आपने ऐसा नॉर्थ अमेरिका का, साउथ अमेरिका का मैप देखा हो तो यहां पर पाई जाती है लानोस, यहां पाई जाती है कैंपोस, जीरो डिग्री में उगती है सेलवास, यहां होती है ग्रासलैंड पंपास। तो ये सभी चीजें थी। तो आंसर हो जाएगा लानोज का आंसर हो जाएगा। यहां पर वेनेजुएला और कोलंबिया की बात करेंगे। सेकंड नंबर पर यदि हम देखते हैं कैंपोस, तो कैंपोस कहां पर मिलेगी? तो भाई पूर्वी ब्राजील वाले पार्ट में पाई जाती है। सेलवास ग्रासलैंड कहां पाई जाती है? तो पश्चिमी ब्राजील के आसपास दिखाई देती है। It means answer इसका बेस्ट हो जाएगा ए।
तो ये क्वेश्चन देखो आजकल MPPSC पूछ रहा है, यूपीएससी, यूपीपीसीएस भी पूछ रहा है, इसलिए इस प्रकार की प्रकृति को यहां हमने डाला था। अगले प्रश्न में चलते फिर से स्टेटमेंट, एक क्वेश्चन दो तो एक ही बनता है, यहां चार देकर चार आपसे हल करा लेते हैं हम। निम्नलिखित में कौन सा सही करेक्ट नहीं है, which is not a correct, ये बताना है। क्या चिली में चुकीका माता माइन है? बिल्कुल सही बात है, चिली में चुकीका माता है। क्या कॉन्गो कटंगा रीजन अफ्रीका में है? बिल्कुल सही बात है। क्या यूसी या यूएसए यूएसए में बूटे की खदान है और कनाडा में क्या ट्रांसवाल रीजन? तो यूएसए में तो भाई बूटे माइंस है ही, पर ट्रांसवाल जो रीजन है ये कहां पर दिखाई देता है? तो ये तो दिखाई देता है साउथ अफ्रीका में, पर यहां क्या लिखा है? कनाडा लिखा हुआ है, तो ये तो यहां से ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, जो यहां नहीं होगा। तो ट्रांसवाल रीजन कहां पर दिखाई देता है? तो ट्रांसवाल रीजन साउथ अफ्रीका में पाया जाता है, जहां पर जेबरा और जिराफ जैसे पशु पाए जाते हैं। निम्न कैनाल पर विचार करना है और उसके बाद बताना है कौन सा सही करेक्ट नहीं है, which is not a correct, ये बताना है। तो स्वेज कैनाल क्या मेडिटेरियन सी को रेड सी से जोड़ती है? स्वेज कैनाल, तो स्वेज कैनाल तो मेडिटेरियन और रेड को जोड़ती है भाई। कील कैनाल क्या बाल्टिक सी को आर्कटिक सी से जोड़ती है? नहीं, आर्कटिक सी से नहीं जोड़ती है भाई, नॉर्थ सी से जोड़ती है, उत्तरी सागर से जोड़ती है। तो ये ऑप्शन तो यहां से गलत हो गया। राइन रिवर की बात कर रहे हैं तो राइन रिवर की यदि हम बात करें तो राइन मैन डेन्यूब रिवर जो है वो उत्तरी सागर को काला सागर से जोड़ती हुई नजर आती है। तो यदि हम इस क्वेश्चन की यदि हम डिटेल चर्चा करते रहें, फटाफट के बारे में बात यदि हम करते रहें, तो भाई इसमें से आंसर क्या हो जाएगा? तो राइन नदी के बारे में और डिटेलिंग पॉइंट यदि हम यहां पर से देख रहे थे तो भाई डिटेलिंग पॉइंट क्या कहता है? डिटेलिंग कहता है कि यूरोप इस बार एग्जाम में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? जिसका कारण है कि यहां पर जो लगातार चीजें दिखती हैं, तो कौन सा स्टेटमेंट यहां पर से प्रश्न है, क्योंकि यूरोप में इस बार अनेक चीजें ट्रांसफर हुई हैं, इस बार बहुत सा हाईलाइटेड मुद्दा रहा है, इसलिए यहां पर इसको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो कौन सा गलत स्टेटमेंट है? तो भाई बी स्टेटमेंट यहां से गलत नजर आता है। तो ये इसके मूल पॉइंट थे जो टेस्ट नंबर सिक्स की हमने बात की थी। तो टेस्ट नंबर सिक्स में जो ज्योग्राफी के क्वेश्चन आए, उम्मीद करता हूं कि इन क्वेश्चनों को आपको बना होगा। देखिएगा इन स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन और हम इसमें क्वेश्चन करेंगे, इस बार ये भी आने की संभावना रहेगी कि कौन सा कथन और कारण, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन के लिए भी आप रेडी रहिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए हिस्ट्री आगे के लिए हिस्ट्री वाले शिक्षक आपसे मिलेंगे और आगे इतिहास के विषय के आपके जो क्वेश्चन है वो हल कराएंगे। जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार दोस्तों, उत्कर्ष क्लासेस में आप सबका स्वागत है। जैसा कि आपको उत्कर्ष क्लासेस ने एक एफएलटी या 10 मॉडल पेपर्स प्रोवाइड करवाए थे, उसमें से इतिहास के शुरुआत के पांच मॉडल पेपर्स का डिस्कशन या वीडियो सॉल्यूशन आप तक संभवतः पहुंच चुका है। मैं मॉडल पेपर नंबर छह से मॉडल पेपर नंबर दस तक को आज डिस्कस करने वाला हूं। हम जो सवाल यहां डिस्कस कर रहे हैं इसमें कोशिश ये रहेगी कि बहुत महत्वपूर्ण सवालों को इसमें शामिल किया गया और हम ये कोशिश करेंगे कि कम से कम दो से तीन चार फैक्ट आपको हर सवाल में क्या हो मिलते रहें, एक्स्ट्रा फैक्ट मिलते रहें, तो आपकी तैयारी और क्या हो मजबूत हो। ठीक है, तो आइए इस डिस्कशन को शुरू करते हैं। आप इस दौरान ये भी सीखेंगे कि किसी सवाल को कैसे हैंडल किया जाता है, किसी सवाल को ऑप्शंस के आधार पर उसके जो चार ऑप्शन होते हैं उसके आधार पर उसको कैसे सॉल्व किया जाता है। आइए हम शुरू करते हैं। चलिए देखिए, पहला सवाल है आपके पास, औपनिवेशिक भारत के संदर्भ में शाहनवाज खान, प्रेम सहगल और गुरबख्श सिंह ढिल्लो को याद किया जाता है, है ना। In the context of colonial India, Shahnawaz Khan, Prem Sehgal and Gurbaksh Singh Dhillon are remembered. ठीक है, इनको क्यों याद किया जाता है? शाहनवाज खान को, प्रेम सहगल को और गुरबख्श सिंह ढिल्लो को। स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन नहीं, अंतरिम सरकार के सदस्य के रूप में नहीं, संविधान सभा में प्रारूप समिति के सदस्य के रूप में नहीं, आजाद हिंद फौज के अधिकारी के रूप में। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि इसका उत्तर क्या है, डी, है ना। इसका उत्तर क्या है, डी। इसका उत्तर है आजाद हिंद फौज के अधिकारियों के रूप में। ठीक है, अब देखिए आजाद हिंद फौज से आपको क्या फैक्ट्स मिलते हैं। सबसे पहली बात तो जानना कि आजाद हिंद फौज, आजाद हिंद फौज की स्थापना कब हो रही है? तो इसकी स्थापना हो रही है सितंबर 1942 में। ठीक है, सितंबर 1942 में आजाद हिंद फौज की स्थापना हो रही है। कहां हो रही है? सिंगापुर में हो रही है। तो आजाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में हो रही और किसने की? तो कैप्टन मोहन सिंह ने, कैप्टन मोहन सिंह। ठीक है, आजाद हिंद फौज की स्थापना सितंबर 1942 में सिंगापुर में हुई और कैप्टन मोहन सिंह ने इसकी स्थापना की। लेकिन जब जापान ने आत्मसमर्पण किया 15 अगस्त को, या 15 अगस्त 1945 को जब जापान ने आत्मसमर्पण किया, तब आजाद हिंद फौज के सैनिकों ने भी क्या किया, आत्मसमर्पण किया और उन सैनिकों पर लाल किले में मुकदमा चलाया गया। उसी को कहते हैं लाल किला मुकदमा। तो ये किससे जुड़े हैं? ये तीनों जो लोग हैं वो लाल किला मुकदमा से जुड़े हैं।
ठीक है बेटा, ये किससे जुड़े हैं? लाल किला मुकदमा, नवंबर 1945 का यह मुकदमा है और उसमें जो अभियुक्त बनाए गए वो कौन हुए? तीन प्रमुख अभियुक्त, वो तीन अभियुक्त हुए शाहनवाज खान या मेजर शाहनवाज खान, कर्नल प्रेम सहगल और कर्नल गुरबख्श सिंह ढिल्लो। ये तीन लोग हुए जिनको अभियुक्त बनाया गया और इनको फांसी की सजा दी गई। लेकिन जब लाल किला मुकदमा का विरोध हुआ और वेवेल ने या वायसराय वेवेल ने इन तीनों की ही फांसी की सजा को क्या कर दिया? माफ कर दिया। ठीक है, अब स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन, तो स्वदेशी आंदोलन का संबंध किससे है? तो ये बंगाल विभाजन के विरुद्ध एक आंदोलन हुआ, उसको स्वदेशी आंदोलन कहा। अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ? तो कैबिनेट मिशन के अनुसार 2 सितंबर 1946 को अंतरिम सरकार का गठन हुआ। और संविधान सभा में प्रारूप समिति जो है उसका काम क्या था? संविधान का निर्माण करना ही उसका काम था। अगस्त 1947 में प्रारूप समिति का गठन हुआ, जिसका अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर जी को बनाया गया। ठीक है, तो कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट, इसके फैक्ट तो आपको मिल ही गए, यहां से भी कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट आपको मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। देखिए, निम्नलिखित मुगल बादशाहों में किसने अपनी आत्मकथा फारसी भाषा में लिखी? ठीक है, है ना, Mughal emperor wrote his autobiography, फारसी भाषा में किस मुगल शासक ने अपनी आत्मकथा लिखी? ध्यान रखना है। देखिए दो नाम आप ध्यान रखिए, सल्तनत काल में फिरोज शाह तुगलक और मुगल काल में जहांगीर। जहांगीर ऑप्शन में पहले ऑप्शन क्या है? जहांगीर, दूसरा है अकबर, तीसरा है औरंगजेब और चौथा है बाबर। अब यहां अगर दो बातों के नाम आए तो जहांगीर और बाबर, मुगलों में दो हैं, जहांगीर और बाबर। जहांगीर जो की जो आत्मकथा है वो है तुजुक ए जहांगीरी, तुजुक ए जहांगीरी। और बाबर की जो आत्मकथा है वो तुजुक ए बाबरी, तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा भी कहा गया उसको, तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा। ठीक है, दो मुगल शासक हैं, जहांगीर की जो आत्मकथा उसने लिखी वो तुजुक ए जहांगीरी है और इसकी जो भाषा है वो है फारसी। इसकी भाषा कौन सी है? फारसी है। जबकि इसकी भाषा कौन सी है? तो ये चगताई तुर्की भाषा में लिखा गया, चगताई तुर्की भाषा।
तो ये ध्यान रखिए। तो आंसर क्या होगा? फारसी भाषा में लिखी है जहांगीर, अकबर, औरंगजेब, बाबर। तो फारसी भाषा में किसने लिखी है? जहांगीर ने लिखी है। तो इसका आंसर क्या होगा बेटा? ए। इसका आंसर क्या होगा? ए इसका आंसर होगा कि जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी तुजुक ए जहांगीरी लिखी, ठीक है। और तुजुक ए बाबरी किस भाषा में है? बाबर की आत्मकथा है और ये चगताई तुर्की भाषा में लिखी गई है बेटा, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। अकबर से संबंधित एक पुस्तक है अकबरनामा। एक कौन सी है? अकबरनामा। और अकबरनामा किसने लिखी? अबुल फजल ने। अबुल फजल ने लिखी अकबरनामा। और औरंगजेब से संबंधित एक किताब है आलमगीर नामा। आलमगीर नामा ये मिर्जा मोहम्मद कजीम शिराजी ने लिखी है ना। किसने लिखी है? मिर्जा मोहम्मद मिर्जा मोहम्मद कजीम शिराजी। तो यहां आपको चार किताबों के नाम पता चल गए। हमारा आंसर क्या है इस सवाल का? ए है। जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी फारसी भाषा में लिखी है, ठीक है। दो आत्मकथा, एक क्या हुआ? बाबर भी, तुजुक ए बाबरी, पर किस भाषा में है? चगताई तुर्की भाषा में। और सवाल में क्या पूछा है? फारसी भाषा में, ठीक है बेटा। चलिए तो यहां से आगे बढ़ते हैं। सल्तनत काल में भी एक शासक हुआ फिरोज शाह तुगलक, उसने भी अपनी आत्मकथा लिखी फहतूत ए फिरोज शाही, ठीक है। तो फहतूत ए फिरोज शाही किसकी है? फिरोज शाह तुगलक की है। वो कहां से है? सल्तनत काल से। मुगलों में दो हुए, जहांगीर और बाबर। फारसी में तुजुक ए जहांगीरी, चगताई तुर्की में तुजुक ए बाबरी, ठीक है। आइए अगले सवाल की ओर, ठीक है। अच्छा, ये कथन वाला है, स्टेटमेंट दे रखा है कि Aurangzeb succeeded Shahjahan on the Mughal throne. Reason दिया है क्या है कि the rule of succession to the eldest son was followed. अब ये बताना है कि कथन क्या है कि मुगल गद्दी पर औरंगजेब शाहजहां का उत्तराधिकारी हुआ, ठीक है। मुगल गद्दी पर औरंगजेब शाहजहां का उत्तराधिकारी हुआ, कथन तो यह है। और कारण क्या दिया कि ज्येष्ठ पुत्र के उत्तराधिकार के नियम का पालन किया गया। निम्न में से सही विकल्प को चुनिए। ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही स्पष्टीकरण है। ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। ए सत्य है और आर असत्य है, ए असत्य है और आर सत्य है, ठीक है बेटा। देखिए, हाँ ये बात तो सही है कि मुगल गद्दी पर औरंगजेब शाहजहां का उत्तराधिकारी बना, तो आप कहेंगे कि ये तो सही कथन है।
ज्येष्ठ पुत्र के उत्तराधिकार के नियम का पालन किया गया, तो ये बात ध्यान रखिए कि इस्लाम में ज्येष्ठाधिकार का नियम नहीं है, ठीक है। तो ये पॉइंट वैसे ही क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और वैसे भी शाहजहां का जो ज्येष्ठ पुत्र था वो ज्येष्ठ पुत्र था दारा शिकोह, है ना। अगर वो बनता तो हम कहते कि ज्येष्ठ या ज्येष्ठाधिकार के नियम का क्या हुआ, पालन हुआ, लेकिन यहां पर वो नियम का पालन नहीं हुआ। तो आप कहेंगे कि ए सही है और बी क्या है, गलत है। तो ए सत्य है और आर असत्य है, ठीक है। ए सत्य और आर असत्य, मतलब सी, इसका ऑप्शन क्या होगा, सी होगा। देखिए शाहजहां, शाहजहां के पुत्र हुए, जैसे शाहजहां का पुत्र हुआ दारा शिकोह, एक पुत्र कौन हुआ, दारा शिकोह, एक हुआ औरंगजेब, ठीक है बेटा, एक हुआ शाह शुजा, शाह शुजा, और एक हुआ मुराद। ये चार पुत्र थे, ठीक है। ये चार पुत्र के हैं शाहजहां के, और इन्हें में, इनमें ही क्या हुआ, उत्तराधिकार का संघर्ष, उत्तराधिकार संघर्ष हुआ। और अंततः इस उत्तराधिकार संघर्ष में कौन जीता, औरंगजेब जीता, और औरंगजेब ही क्या बना, शाहजहां का उत्तराधिकारी बना, ठीक है बेटा। तो ए सत्य है और आर क्या है, असत्य है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया सवाल। शाहजहां ने आपने देख लिया कि शाहजहां सोलह सौ अट्ठावन में क्या हो रहा है, ये उत्तराधिकार का संघर्ष हो रहा है, और उसमें जीता कौन, औरंगजेब उसमें जीत गया, ठीक है बेटा। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। तो देखिए ये ऐसे सवाल जो होते हैं, है ना, इनमें आपको देखना पड़ता है कि कथन क्या है और कारण क्या है। अब यहां पर जैसे ये देख रहा है कि ए और आर दोनों सही है, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया, क्योंकि हमने जब पढ़ा तो हमको लगा कि हाँ ये ए तो सही है लेकिन आर क्या है, गलत है। ए और आर दोनों सही है, ठीक है, तो दोनों तो वैसे भी सही नहीं है। ए सत्य है, हाँ ए सत्य है हमने पढ़ा, और आर असत्य है, ये हमको क्या मिल गया, आंसर मिल गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। चौथा सवाल है, विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही नहीं है। यह ध्यान देना जरूरी है, जब परीक्षा में आप जाएं सवाल को पढ़ें तो जब पेन लेकर ही चलना है कि विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है। Which of the following statements is not correct regarding the Vijayanagar Empire? ये क्या है, तुलु वंश के पश्चात अराविडु वंश की स्थापना हुई, ये सही है कि नहीं है? तो बिल्कुल ये सही है। तुरु, तुलु वंश के पश्चात क्या हुई, अराविडु वंश की स्थापना। तो ये ध्यान रखिए, 1570 में, कब? 1570 में अराविडु वंश की स्थापना हुई।
ठीक है, तो एक पॉइंट तो क्या बेटा सही मिल गया। दूसरा, राक्षस तंगड़ी के युद्ध में विजयनगर साम्राज्य की पराजय हुई, तो यह भी सही है। ठीक है, विजयनगर साम्राज्य में दक्कन के सुल्तानों को अश्वपति तथा रायों की रायों को नरपति कहकर संबोधित किया गया। विजयनगर में दक्कन के सुल्तानों को अश्वपति तथा रायों को नरपति कहकर संबोधित किया गया, बिल्कुल ये भी सही है। ठीक है, राय की उपाधि, विजयनगर साम्राज्य के राजा होते थे उनको राय की उपाधि मिलती थी। और चौथा है, कृष्णदेव ने अमुक्त माल्यदा की रचना तमिल भाषा में की। ठीक है, ये गलत है बेटा, है ना, ये क्या है, गलत है। हमारे पास सवाल क्या है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है, तो कौन सा सही नहीं है, ये हमारा आपका आंसर क्या है, ठीक है, तो डी आपका आंसर है कि कृष्णदेव राय ने अमुक्त माल्यदा की रचना तमिल में नहीं तेलुगु भाषा में की। किस भाषा में की? तेलुगु। ठीक है, ये ध्यान रखना है। कृष्णदेव राय का संबंध किस किस राज्य से है या किस वंश से है? तो कृष्णदेव राय का संबंध तुलुव वंश से है। किससे है? तुलु वंश से संबंधित है। तो यहां पर मैं लिख रहा हूं कि कृष्णदेव राय के बारे में क्या इंपॉर्टेंट है बेटा, आप देख लो। कृष्णदेव राय तुलुव वंश से संबंधित है। कृष्णदेव राय किससे संबंधित है? तुलु वंश से। ठीक है, एक बात तो ये हुई। कृष्णदेव राय ने अमुक्त माल्यदा लिखा किस भाषा में? तेलुगु भाषा में। कृष्णदेव राय ने ही दो ग्रंथ संस्कृत भाषा में लिखे, जाम्बवती कल्याणम, जाम्बवती कल्याणम, ठीक है, जाम्बवती कल्याणम, और एक लिखा उषा परिणय, उषा परिणय। ठीक है बेटा, तो ये दो किसमें लिखे? संस्कृत भाषा में लिखे। संस्कृत भाषा में दो ग्रंथ जाम्बवती कल्याणम और उषा परिणय किसने लिखा? ये लिखा कृष्णदेव राय ने। कृष्णदेव राय ने ही तेलुगु भाषा में क्या लिखा? अमुक्त माल्यदा। ऑप्शन में क्या दिया है? तमिल भाषा दिया, तो गलत हो गया, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा आंसर। तो इसका आंसर क्या हो गया? डी। इसका आंसर क्या हो गया? डी हो गया। तो ये ध्यान रखिए। तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का ने की। आगे और सवाल आएंगे तो आपको बताएंगे। ठीक है, तो यहां इतना मिला। कृष्णदेव राय का संबंध तुलु वंश से है, इनसे ही संबंधित क्या? अष्टदिग्गज। इनसे ही संबंधित क्या है? अष्टदिग्गज। कृष्णदेव राय के दरबार में ही आठ विद्वान होते थे जिनको अष्टदिग्गज कहा जाता था। अराविडु वंश की स्थापना 1570 में हुई है ना। तिरुमल ने क्या करी? अराविडु वंश की स्थापना की। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा।
पांचवा सवाल है कि उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस और उनके वामपंथी समर्थकों द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई? Which organisation was founded by Subhash Chandra Bose and his leftist supporter in 1939? A Forward Bloc, B Azad Hind Fauj, C Naujawan Bharat Sabha और डी रिवॉल्यूशनरी फ्रंट। ठीक है, देखिए इसका आंसर क्या है? ए। इसका आंसर क्या होगा बेटा? ए इसका आंसर होगा फॉरवर्ड ब्लॉक। अब सुभाष चंद्र बोस के बारे में देखिए क्या क्या सवाल यहां से आ सकते हैं। सुभाष चंद्र बोस, अब दो ध्यान रखना है, एक तो हरिपुरा अधिवेशन और त्रिपुरी अधिवेशन। ठीक है बेटा, त्रिपुरी अधिवेशन, ये दो अधिवेशन के क्या रहे? अध्यक्ष रहे। सुभाष चंद्र बोस, हरिपुरा अधिवेशन हुआ कब? 1938 और त्रिपुरी अधिवेशन हुआ कब? उन्नीस सौ उनचालीस। सुभाष चंद्र बोस के समय में ध्यान रखिए। दूसरी बात, त्रिपुरी अधिवेशन में ही उनका विवाद किससे हो गया? महात्मा गांधी से उनका विवाद हो गया अध्यक्ष पद को लेकर। महात्मा गांधी चाहते थे कि पट्टाभी सीतारामैया क्या बने, अध्यक्ष बने त्रिपुरी अधिवेशन के, और सुभाष चंद्र बोस स्वयं क्या बनना चाहते थे? अध्यक्ष बनना चाहते थे। चुनाव हुआ और सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभी सीतारामैया को पराजित कर दिया। गांधी जी नाराज हो गए और इसी बात पर सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस से त्यागपत्र दे दिया और त्यागपत्र देकर ही उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना, ठीक है, तो ये आपको आंसर मिल गया कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस जी ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कर दी। और क्या नाम आता है सुभाष चंद्र बोस जी का? तो यहां पर ध्यान रखिए, सुभाष चंद्र बोस से ही जुड़े हुए सवाल हैं। इन्होंने ही जापान, ये ध्यान रखना कि अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस में आजाद हिंद फौज के सेनापति बने। आजाद हिंद फौज के सेनापति भी बने, ठीक है बेटा। और इन्होंने ही सिंगापुर में, कहां पर? सिंगापुर में ही, ये सिंगापुर की बात है, आज सुभाष चंद्र बोस ने ही सिंगापुर में अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस में आजाद हिंद सरकार की स्थापना की।
ठीक है, देखिए कई सारे फैक्ट आपके पास आ गए सुभाष चंद्र बोस संबंधित। हरिपुरा अधिवेशन 1938, त्रिपुरी अधिवेशन उन्नीस सौ उनचालीस, इन दोनों में क्या करी उन्होंने? अध्यक्षता करी। त्रिपुरी अधिवेशन में उनका विवाद हुआ, इसके बाद कांग्रेस से त्यागपत्र दे दिया और उन्नीस सौ उनचालीस में ही उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की और इसके बाद 1940 में उनको गिरफ्तार कर लिया गया। फिर यहां से निकलकर कहां चले गए? जर्मनी। जर्मनी से फिर कहां चले गए? सिंगापुर चले गए और अक्टूबर उन्नीस में आजाद हिंद फौज के कमांडर बने, सेनापति बने। वहीं पर सिंगापुर में उन्होंने आजाद हिंद सरकार की स्थापना कर दी। ठीक है बेटा, तो ये आपको क्या मिल गए? कई सारे फैक्ट्स मिल गए। देखो आजाद हिंद फौज को अभी बता दिया इनके बारे में ही, यहां बता दिया मैंने। भारत नौजवान सभा के संस्थापक कौन है? भगत सिंह ने पंजाब 1926 में। ठीक है, भारत नौजवान सभा भगत सिंह, भगत सिंह 1926 में क्या करी? इसकी स्थापना की। ठीक है, और रिवोल्यूशनरी फ्रंट क्या है? तो ये इसका बदला हुआ नाम है, है ना? ये रिवॉल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी है। रिवॉल्यूशनरी फ्रंट क्या है? Revolutionary socialist party. Tribodh Chaudhary ने 1940 में क्या करी है? इसकी स्थापना करी है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। ये सुभाष चंद्र बोस से इतने सारे फैक्ट हैं। अगले सवाल पर आते हैं। छठवां सवाल है, which of the following is Digha Nikaya. ठीक है, दीघ निकाय या दीघ निकाय निम्नलिखित में से क्या है? जैन टेक्स्ट है या बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, ब्राह्मण टेक्स्ट है या उपनिषद है? जैन ग्रंथ है, बौद्ध ग्रंथ है, ब्राह्मण ग्रंथ है या उपनिषद है? तो दीघ निकाय बौद्ध ग्रंथ है। क्या बेटा? दीघ निकाय एक बौद्ध ग्रंथ है। अब समझिए, त्रिपिटक आपने बौद्ध धर्म में नाम सुना होगा, बौद्ध ग्रंथों में त्रिपिटक, और उस त्रिपिटक में एक है सुत्त पिटक। एक क्या है? सुत्त पिटक। और इस सुत्त पिटक के कुछ हिस्से हैं अलग अलग। अच्छा, किस भाषा में लिखा गया है? तो आप कहेंगे कि यह पाली भाषा का ग्रंथ है। मतलब दीघ निकाय भी किस भाषा का ग्रंथ हुआ? पाली भाषा का ग्रंथ हुआ। सुत्त पिटक में एक तो है दीघ निकाय, संयुक्त निकाय, दीघ निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय, मध्यम निकाय, मध्यम निकाय और खुद्दक निकाय।
खुद्दक निकाय। समझिए, सुत्त पिटक के ये पांच हिस्से हैं, ठीक है। मतलब सुत्त पिटक का संकलन किया गया है किसको मिलाकर? दीर्घ निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय, मध्यम निकाय और खुद्दक निकाय को। और एक बात तो आप समझ गए कि अगर यह सवाल भी आ जाए कि दीर्घ निकाय का संबंध किससे है, तो सुत्त पिटक से है। किस धर्म से या बौद्ध ग्रंथों से, किससे है? बौद्ध ग्रंथ। तो दीर्घ निकाय एक पाली ग्रंथ है और वो बौद्ध ग्रंथों से संबंधित है। अच्छा, एक सवाल आ जाए, सुत्त पिटक का संकलन कब हुआ? तो इसका संकलन हुआ बेटा प्रथम बौद्ध संगीति में, ठीक है। प्रथम बौद्ध संगीति में सुत्त पिटक का संकलन हुआ और ये उसके हिस्से हैं। आपका उत्तर यहां से मिला कि दीर्घ निकाय एक क्या है? बुद्धिस्ता टेक्स्ट है, है ना, एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट। आगे चलते हैं, आइए। Vajji kingdom was near Magadha, है ना, कि मगध के निकट ही क्या था? वज्जी राज्य था। Which of the following was the capital of Vajji? Vajji की राजधानी निम्नलिखित में से वज्जी की राजधानी कौन सी थी? ठीक है, वैशाली, मथुरा, कौशाम्बी और चंपा। देखिए बेटा आंसर क्या है कि वज्जी की राजधानी क्या है? वैशाली। वज्जी की राजधानी क्या है? वैशाली। अभी मैंने आपको एक नाम बताया था अंगुत्तर निकाय, ठीक है, ये किसका नाम बताया मैं? अंगुत्तर निकाय। और ये आपको दिख रहे हैं जनपद, महाजनपद। ये क्या है? महाजनपद। सोलह जो महाजनपद है ये उनमें से राजधानी है चार की। सबसे पहली बात तो सोलह महाजनपदों की जानकारी कहां से मिलती है? सोलह महाजनपदों की जानकारी तो ये मिलती है अंगुत्तर निकाय से। एक फैक्ट आपका ये हो गया कि अंगुत्तर निकाय से आपको क्या मिली? सोलह महाजनपदों की जानकारी मिली। अब देखिए आपको उत्तर क्या बताया कि वज्जी राज्य की राजधानी क्या है? तो वैशाली। मथुरा किसकी राजधानी है? सूरसेन की। सूरसेन की राजधानी कौन सी है? मथुरा है। वत्स की राजधानी कौन सी है? कौशाम्बी। और अंग की राजधानी कौन सी बेटा? चंपा। अंग का संबंध वर्तमान में बिहार के भागलपुर जिले से है। वत्स या कौशाम्बी वर्तमान में इलाहाबाद के आसपास का क्षेत्र है। सूरसेन तो मथुरा का क्षेत्र है ही, और वैशाली भी कहां का है? तो ये बिहार का ही क्षेत्र है। वैशाली, वज्जी, ठीक है। तो आंसर क्या मिला आपका? वैशाली आपका उत्तर हो गया, ठीक है। एक और चीज ध्यान रखिए कि सोलह महाजनपदों की जानकारी आपको अंगुत्तर निकाय से मिल गई। ये इनकी क्या है? राजधानियां हैं। और वज्जी के साथ क्या विशेष है? तो वज्जी गणतंत्रात्मक है।
यहां की शासन प्रणाली कैसी है? गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली है। साथ में कौन है? मल्ल। तो 16 महाजनपदों में दो महाजनपद वज्जी और मल्ल, ये गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली पर आधारित है। वज्जी की राजधानी वैशाली है, मल्ल की राजधानी क्या बेटा? कुशीनगर। मल्ल की राजधानी क्या है? कुशीनगर। तो ये क्या हो गया, आपके बहुत सारे यहां से फैक्ट्स आ गए। हम अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं।
Hello everyone, welcome to Utkarsh classes. बेटा मेरा नाम है डॉक्टर अनमोल और आज हम बात कर रहे हैं हमारे मॉडल पेपर सिक्स के डिस्कशन की, यूनिट नंबर सेवन एंड नाइन की। चलिए सीधे आते हैं सवाल के ऊपर, साइंस एंड टेक की। पहला सवाल, what is the reason an astronaut on the moon? Moon की बात हो रही है, चंद्रमा की बात हो रही है। Astronaut on a moon can not drink lemonade. अच्छा, लेमनेड क्या पानी भी नहीं पी सकता, क्योंकि पानी पीने के लिए वहां पर कुछ ना कुछ ग्रेविटेशन एटमॉस्फेयर चाहिए। आगे देखते हैं सवाल में पूछ क्या रहा है। Any liquid substance with the help of straw. Straw के मदद से पानी नहीं पी सकता क्योंकि एटमॉस्फेयर नहीं है। स्ट्रॉ की खासियत होती है, हिंदी में पढ़ लेते हैं फिर समझा देता हूँ। क्या कारण है कि चांद पर एक अंतरिक्ष यात्री स्ट्रॉ की सहायता से नींबू पानी या कोई द्रव्य पदार्थ नहीं पी सकता। स्ट्रॉ से पानी पीने के लिए जरूरी है कि वहां सक्शन क्रिएट किया जाए। स्ट्रॉ से हम पानी को ऊपर खींचते हैं और सक्शन का बल लगाते हैं, ऊपर की तरफ अपवर्ड पुल करते हैं पानी को, लेकिन उसके लिए वो पुल तभी होगा जब एटमॉस्फेयर होगा। बिना एटमॉस्फेयर के पुल करना संभव नहीं है। और हम जानते हैं चांद के ऊपर कोई एटमॉस्फेयर नहीं होता, कोई वायुमंडल नहीं होता, तो सक्शन करना आसान नहीं होता। अब ऑप्शन देख लेते हैं। लेमनेड और एनी लिक्विड सब्सटेंस इवेपोरेट, बिल्कुल नहीं, इतना हाई टेम्परेचर नहीं है उसका, कट गया। There is no atmosphere on the moon, ये सही है, लेकिन आगे के ऑप्शन पढ़ेंगे। Due to gravity on the moon acceleration less, ना ग्रेविटी वहां पे लेस है। None of the above, answer हो जाएगा बी फॉर भोपाल। हिंदी में देखेंगे तो चांद पर कोई वायुमंडल नहीं है, इसलिए स्ट्रॉ पे सक्शन का बल नहीं लग पाता, तो काम नहीं होता। बी फॉर भोपाल है बेटा आंसर। अगला, which of the following statement is true? निम्नलिखित कौन सा कथन सत्य है? सत्य को देखना है भाई। Only electron are present in the nucleus of atom, पहले बना लेते हैं फिर आगे बात करेंगे। न्यूक्लियस के अंदर होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और प्रोटॉन होते हैं पॉजिटिवली चार्ज और न्यूट्रॉन होते हैं न्यूट्रल या उदासीन, और बाहर शेल में चक्कर लगाते हैं, कक्षा में चक्कर लगाते हैं इलेक्ट्रॉन। ये होता है किसी परमाणु का बेसिक मॉडल। तो इसको देख के बात कर रहे हैं। परमाणु के नाभिक में केवल प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन विद्यमान होते हैं, बिल्कुल नहीं, इलेक्ट्रॉन तो बाहर कक्षा में होते हैं। Both electron and proton present in the nucleus of atom, बिल्कुल नहीं, इलेक्ट्रॉन नहीं होता कभी भी, कट गया। Only neutron are present in the nucleus of atom, नहीं, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं, हम बात कर चुके हैं। Both proton and neutron are present in the nucleus of atom, यही सत्य है।
<clears throat> एक परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों विद्यमान होते हैं। <coughs> दोनों विद्यमान होते हैं। आंसर हो गया डी, डी फॉर डेल्टा। अगला सवाल, अच्छा सूची मिलाने वाला है, ठीक है, लिस्ट मैच करने वाला है, अपने तरीके से करेंगे बेटा। कल मैं खुद ही आप लोगों के तरीके से ऐसा ऐसा करने लग गया था तो खुद ही कंफ्यूज हो गया था, करना ही नहीं कभी ऐसा गलती। पहला प्रिंसिपल ऑफ म्यूटेशन, दूसरा थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, तीसरा one gene one enzyme hypothesis और अगला ओपेरन कंसेप्ट। देख लेते हैं principle of mutation, Beadle and Tatum, one gene one enzyme देने वाले हैं ये, ठीक। Operon model Jacob and Monod का था। थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन डार्विन की थी, डीवरीज, डीवरीज ने दिया था सबसे पहले, डीवरीज ने दिया था म्यूटेशन की theory. Theory of evolution Darwin की है, जिसके लिए आप लोगों ने शब्द सुना होगा survival of the fittest. Actual में सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट शब्द इनका नहीं है, वो जैक स्पेंसर का है। स्पेंसर साहब एक समाजशास्त्री थे जिनने समाज के संदर्भ में बोला था सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो इनकी थ्योरी पे बैठ गया, पब्लिक ने इनके नाम पे चिपका दिया। One gene one enzyme hypothesis Beadle and Tatum, और operon concept Jacob and Monod. चार तीन दो एक, चार तीन चार तीन दो में फंसा है, चार तीन एक दो, सी का एक, one gene one enzyme Beadle and Tatum. ठीक है भाई सब, ये हो गया आंसर, आंसर हो गया सिंपल सा बी, बी फॉर भोपाल। अगला, अगला, the secretion of which gland makes eyelashes smooth. आंखों के अंदर कौन सी ऐसी ग्रंथियां हैं जो आंखों की पलकों को चिकना रखती हैं? चिकना रखती है भाई साहब पैरोटिड ग्लैंड। ये तो लार ग्रंथि है, सलाइवा फॉर्मेशन करती है, तो ये तो आंखों में नहीं आएगी, तो कट गया। सिरुमिनस ये कान में होती है भाई साहब, ईयर्स के अंदर पाई जाती है, वैक्स लाइक मटेरियल सिक्रीट करती है, तो ये भी नहीं है, कट गया। स्वेट ग्लैंड स्किन में होती है, पसीना बनाती है, तो ये भी नहीं, कट गया, बच गया मेबोबियन ग्लैंड। ये आंखों को चिकना बना के रखने का काम करती है। आंसर है A, A for Agra. Nutrients are mainly divided into following groups. पोषक तत्वों को मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया जाता है, कार्बनिक अकार्बनिक। हाँ भाई सब इसमें किया जाता है। नेचुरल आर्टिफिशियल ऐसा कोई डिवीजन नहीं देखते। मीट एंड वेजिटेबल नहीं होता, नन ऑफ the above नहीं होता। आंसर है ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक। अगर मैं बात करूं कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, विटामिन, तो सबके सब ऑर्गेनिक कैटेगरी में आते हैं, जबकि मैं खनिज लवण की बात करूं, मिनरल्स की बात करूं, इनऑर्गेनिक में आता है, जल की बात करूं इनऑर्गेनिक में आता है, तो ये डिवीजन बिल्कुल होता है। अगला, which of the following pair is not matched? Not, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देख लेते हैं। अरहर पिजन पी के सामने लिखा है नीलम, इससे लड्डू कोई नहीं देगा, बचपन से खाते आ रहे हैं।
नीलम एक आम की वैरायटी है। इन जैसे सवाल जब भी आते हैं सबसे पहली घबराहट होती है कि नहीं बनेंगे, क्योंकि हमारे दिमाग में पहला कंसेप्ट आता है कि हमने इतने सारे इनकी वैरायटीज वगैरह रट के नहीं रखी है, जो कि रटना संभव ही नहीं होता। लेकिन इसमें एक ना एक ऑप्शन ऐसा दिया जाता है जो हमारा कॉमनली होता है, हमेशा होता है, और उसी को पकड़ के, मतलब वो चद्दर का कोना मिल जाए हाथ में तो उससे पूरी चद्दर खींचने वाला हुनर आना चाहिए। जो आता है बेटा पहले उस पर फोकस करो, जो नहीं आता है उसको देख के घबराने की बजाय जो आता है उस पर फोकस करो। तो ये पिजन, ये not match पूछा था तो आंसर यही हो गया, बाकी सब इंफॉर्मेशन है। सरसों मस्टर्ड की वैरायटी है वरुणा, लेंटिल की मसूर की वैरायटी है पंत एल, पंतनगर में बनी होगी शायद, पीनट्स की वैरायटी है चंद्रा। तो ये बाकी तो इंफॉर्मेशन है, लेकिन आंसर तो आसानी से निकल गया। Fruits are often used in jelly. Jelly में प्राय फलों का प्रयोग किया जाता है। जेली में ऐसे फलों का प्रयोग किया जाता है जो गूदेदार होते हैं, जो पल्पी होते हैं, जिनमें ज्यादा मात्रा में पल्प पाया जाता है सेमी सॉलिड या सॉलिड स्टेट में, उनमें प्रयोग किया जाता, उनका प्रयोग किया जाता है किसमें, जेली बनाने में। ठीक, देख लेते हैं कौन सा। गुआवा, एप्पल, ग्रेप्स, ग्रूसबेरी। हाँ भाई साहब, जेली में ये देखने को मिलते हैं। नारियल सिंगाड़ा बिल्कुल नहीं, नींबू संतरा मौसम्बी ना, ये स्क्वैश बनाने में प्रयोग किए जाते हैं। हरी मिर्ची टमाटर चटनी बनाने में किए जाते हैं। आंसर हो गया ए, ए फॉर आगरा। नींबू संतरा मौसम्बी स्क्वैश बनता है बेटा, बहुत ज्यादा हाई कंसंट्रेटेड शुगर के साथ इनको छोटे छोटे से इनको बोतल में पैक करके भेजते हैं, जिसको केवल पानी में घोल के पी जाओ और कुछ मिलाने की जरूरत नहीं। हरी मिर्च टमाटर चटनी अपने आप फेमस चल रही है, ठंड का मौसम आ गया, अब और चलेगी। Whom was the drone Garuda developed in the surgical strike conducted in the year 2018? 2018 में की गई सर्जिकल स्ट्राइक में गरुड़ गरुड़ किसके द्वारा विकसित किया गया था? डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट लेबोरेटरी ना, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट के द्वारा किया गया था। डीआरडीओ की एक संस्था थी छोटी, उसने डेवलप किया था, डीआरडीई ने इसको। आंसर है बेटा B, B for Bhopal. Choose the correct code which of the following, निम्नलिखित में सही कूट का चयन कीजिए। अच्छा, मतलब कौन सा सही है कौन सा गलत है की बात कर रहा है। स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद बिल्कुल सत्य वचन सही है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम सही है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र महेंद्रगिरी ना, महेंद्रगिरी तमिलनाडु में तो बेटा ये है लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर, जिनने क्रायोजेनिक इंजन के विकास के लिए CUSP cryogenic upper stage programme की स्थापना की थी। सतीश धवन अंतरिक्ष सेंटर तो यहां पर है श्रीहरिकोटा रेंज में, तो तीसरा गलत है। स्पेस रिसर्च सेंटर अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र भोपाल ना, भोपाल में मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी है एमसीएफ, भोपाल में है, हासन में है कर्नाटक में, तो चौथा भी गलत है। देख लेते हैं ऑप्शन में, चौथा है तो कट गया, तीसरा है तो कट गया, ऑल ऑफ the above cut गया, आंसर हो गया बी फॉर भोपाल। मैं फिर बोल रहा हूं, ऐसे सवालों में आंसर निकालना मुश्किल नहीं है, इसके ऑप्शन के साथ डील करना मुश्किल है, पेपर में घबराहट में दिखता नहीं है।
ये आप लोगों ने, जो लोग पहली बार पेपर दे रहे हैं उनको और स्पेशली बता रहा हूं, जो दे चुके हैं उनको पता है क्या क्या होता है पेपर में घबराहट में, लेकिन जो नहीं दे चुके हैं उनके लिए बता रहा हूं। पहली बार किसी भी भैया दीदी से पूछ लेना जिनको आप मानते हो कि हाँ पीएससी में खिलाड़ी हैं, वो बिंदास बताएंगे कि पेपर में ये कॉमन मिस्टेक्स होती हैं कि यार आते हुए सही करने के बाद मैंने पेपर में बी लगाया था लेकिन गोला भरते टाइम सी का गोला भर दिया, और उसका कारण यही होता है कि ये घबराहट में नहीं समझ आता। तो बराबर काट कूट के ही बनाना कि हाँ तीन गलत है कट गया, चार गलत है कट गया, ऑल ऑफ the above नहीं हो सकता, आंसर है ये, देख के करना भाई। हाँ, अगला सवाल, what is the number of transistor in small scale integration. बेटा स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन सबसे छोटा होता है जिसमें एक से लेकर दस तक के ट्रांजिस्टर जुड़े होते हैं। इसका स्मॉल स्केल के ऊपर होता है मीडियम स्केल इंटीग्रेशन, उसके ऊपर होता है लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, उसके ऊपर होता है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, और सबसे ऊपर होता है अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन जिसमें ट्रांजिस्टर की संख्या बढ़ती जाती है। तो यह स्मॉल स्केल पूछा था, एसएसआई पूछा था, इसको शॉर्ट में आता है एसएसआई नाम से। Small scale integration, MSI, medium scale integration, large scale integration, very large scale integration और आखिरी में अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन जिसमें ट्रांजिस्टर की संख्या बढ़ती जाती है। अगला, what is the full form which what is the full form of COBOL. कोमल का पूर्ण नाम है, नाम भी ऐसे रखते हैं लोग, कोमल का पूरा नाम है भाई, कंप्यूटर लैंग्वेज है जो कॉमन एल्गोरिथमिक लैंग्वेज के नाम से जानी जाती है क्योंकि ये एल्गोरिदम निर्माण के लिए प्रयोग की जाती है। तो आंसर हो जाता है यहां पर बी, बी फॉर भोपाल। अगला, which of the world most intelligent robot that looks like human. कितनी बार इसी क्वेश्चन को डील करेंगे। हैंसन कॉर्पोरेशन ने बनाया है, सऊदी अरब ने नागरिकता दे दी है, सोफिया दीदी नाम है, ऑड्री हेपबर्न हीरोइन है, उनके जैसा चेहरा है। ये शंकी तो साइकिल चलाता है। ये रश्मि भारत के रंजीत भाई साहब ने बनाई है। चार भाषाएं बोलती है, हिंदी, भोजपुरी, अंग्रेजी, मराठी। वाबोट पहला ह्यूमनाइड रोबोट में से एक माना जाता है, शुरुआती रोबोट में से, ह्यूमनाइड रोबोट में से एक माना जाता है वाबोट। ठीक, तो आंसर यहाँ पे simple A, A for Agra. अगला सवाल, which of the following film is based on artificial intelligence. Artificial intelligence पे आधारित पिक्चर कौन सी है? टर्मिनेटर अर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर साहब ने बनाई थी पिक्चर, भयंकर खूबसूरत पिक्चर। मैट्रिक्स, कीव रूनी ऐसा कुछ नाम है इसके हीरो का, बहुत ही बवाल पिक्चरों में से एक, तो ये भी है, ये भी है, ठीक, ये भी होगी क्योंकि ऑप्शन है all of the above.
All of the above. अभी मत देखना, प्री के बाद देखना, प्री के बाद देखना। और मेरा सजेशन देखना, ये मैट्रिक्स सीरीज 3 या 4 पिक्चरों की सीरीज है और एक बार में समझ नहीं आती, ये भी सत्य है, लेकिन आंसर है डी फॉर डेल्टा, और बड़ी खूबसूरत पिक्चरों में से एक है। जीवन में पढ़ने के साथ अपना थोड़ा सा जीवन में रस बना रहना चाहिए, जीवन नीरस नहीं होना चाहिए। तो हफ्ते में एक आध पिक्चर निपटा लेनी चाहिए, थोड़ा एंटरटेनमेंट बना रहे। रील देखने में टाइम वेस्ट करने की बजाय ज़्यादा फायदेमंद है कि एक अच्छे ढंग की पिक्चर देखो, मूड फ्रेश होता है, अगले 6 दिन तक एनर्जी बनी रहती है। अगला सवाल, किसी का शौक है अगर चेस खेल लेगा तो चेस खेलो, क्रिकेट खेल लेगा तो क्रिकेट खेलो, पर कुछ ना कुछ अपने जीवन में शौक बना के रखो। और शौक उतना ही रखना है, 6 दिन पढ़ने के बाद एक दिन शौक के लिए। ऐसा नहीं 6 दिन शौक पूरे करो एक दिन पढ़ो तो काम नहीं बनने वाला बेटा। अगला, choose the correct option related to the crime and criminal tracking network and system CCTN। अगर ये सवाल देना है तो केवल CCTN के नाम से दो, ताकि आदमी पहले तो कंफ्यूज हो होता क्या है। भाई CCTN का सीधा सा मतलब है ये भारत में जो टोटल मिशन मोड परियोजना, मिशन मोड परियोजना चल रही है ई गवर्नेंस पे, मिशन मोड प्रोजेक्ट चल रहे हैं ई गवर्नेंस के, उन सबको एक जगह पे इंटीग्रेट करने के लिए बनाया गया है। नाम ही बता रहा है crime and criminal tracking network, मतलब जो अपराधी है उन सबको ई, मतलब जितने भी अपराधी है उन सबको ट्रैक भी करेगा, ट्रैक करने के साथ उन सबको मॉनिटर भी करेगा, उन पर निगरानी रखने का कार्यक्रम करेगा। कौन? CCTNC, TNS। अब क्या करते हैं इसमें, जितने भी दे, जितने भी राज्यों की पुलिस है, साइबर पुलिस, उन सबको इंटीग्रेट कर देते हैं। देख लेते हैं क्या ऑप्शन है। The project was started in year 2009, तारीख मुझे याद नहीं इसलिए अगले ऑप्शन पे चलते हैं। The objective is to create a comprehensive integrated system to increase the efficiency and effectiveness of the police. बिल्कुल सत्य वचन। इसका उद्देश्य पुलिस की दक्षता और प्रभावशीलता को बढ़ाना है, बिल्कुल बढ़ाना है। It is a mission mode project under the national e governance scheme. हाँ भाई साहब, ई गवर्नेंस स्कीम में मिशन मोड प्रोजेक्ट के तहत इसको डील किया गया, ये भी सही है। तो आंसर हो गया डी फॉर डेल्टा। एक इंफॉर्मेशन और मिली कि इसकी स्थापना कब हुई, 2009 में। ठीक, अगला सवाल, choose the correct option related to Tamra portal. भाई ताम्र पोर्टल जो है, ये ताम्र पोर्टल बना है माइनिंग के लिए। माइनिंग जो होती है, खनन, जमीन से खनिज निकालने के लिए उसके जो ऑक्शन होते हैं उसकी ऑनलाइन ऑक्शन अच्छे से कराया जाए, उसके लिए बनाया गया ताम्र पोर्टल। ठीक, इसका पूरा नाम है, full name is transparency auction monitoring and resource augmentation, बिल्कुल सही बात है। It is launch in February 2017, इसको डैश में रखते हैं। अगला देखते हैं, this portal will be promoted mining activities in India. यह पोर्टल भारत में खनन गतिविधि को बढ़ावा देगा, तो आंसर हो गया डी फॉर डेल्टा।
एक और इंफॉर्मेशन, स्थापना कब हुई? 15 फरवरी 2017। हमारे जीवन का पहला कष्ट होता है कि हम देखते हैं कि हमको तारीख याद है कि नहीं, और तारीख याद नहीं तो हम घबराने लगते हैं। अरे छोड़ो ना, अगर बाकी के ए और सी सही आ रहा है तो आंसर ऑल ऑफ the above होगा ही होगा। तो एक चीज नहीं आ रही उस पर क्वेश्चन गलत करने की क्या जरूरत है, जो आ रही है उस पर फोकस करते हैं। चैटिंग is, chatting है। अब ये सूरज को दिया दिखाने वाला कार्यक्रम, अब आपको बताऊंगा मैं चैटिंग क्या है। इस उम्र में आप लोगों को चैटिंग बता रहा हूं मैं, सोचो क्या बचा जीवन में अब। Chatting is real time conversation, बिल्कुल है। Sending message and messages and files over the network, network पर संदेशों फाइलों को भेजना, नहीं, रियल टाइम नहीं, ये तो ईमेल का कार्यक्रम हो गया। एंड इंटरनेट स्टैंडर्ड, एक इंटरनेट स्टैंडर्ड है, बिल्कुल नहीं, इनमें से कोई नहीं। आंसर हो गया A, a real time conversation is known as chatting. ठीक, अगला, a central computer that stores data of the of other personal computer work station and other computer is called. एक केंद्रीय कंप्यूटर जो अन्य पर्सनल कंप्यूटर, वर्क स्टेशन और अन्य कंप्यूटर का डेटा को स्टोर करता है कहलाता है। पिंग चेकिंग होती है आपके सिस्टम की। होस्ट, ईमेल होस्टिंग साइट जो आपको मंच प्रदान करता है वो कहलाता है होस्ट, और जो बड़ी मात्रा में सूचनाओं को स्टोर करने का काम करता है वो कहलाता है सर्वर। और पॉपअप उसको कहते हैं कि जब आप कोई वेबसाइट यूज करते हो और बगल में वो छोटे-छोटे से एक एडवर्टीजमेंट खुलने लगते हैं जिन पे क्लिक होते ही वो बड़े हो जाते हैं, वो कहलाते हैं पॉपअप। लेकिन यहाँ पर आंसर बड़ा सिंपल सा है कि यहाँ पर आंसर है सर्वर कंप्यूटर। इसी सर्वर कंप्यूटर की सुरक्षा के लिए यूज किया जाता है फायरवॉल मेनली। अगला, smart card are use. Smart card बोले तो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, उनकी बात हो रही है। स्मार्ट कार्ड, डेबिट कार्ड का प्रयोग या स्मार्ट कार्डों का प्रयोग किया जाता है फॉर परचेजेस, क्रय के लिए, हाँ सामान खरीदते हैं। फॉर टेलीफोन कलेक्शन, दूरभाष संग्रह के लिए। बेटा आपकी नई जनरेशन को नहीं पता होगा लेकिन इसका उपयोग है। पहले चलते थे ये प्रीपेड स्मार्ट कार्ड टेलीफोन के लिए कि आप किसी भी एसटीडी पीसीओ में जाओ और वहां पे जाके आपके कार्ड पे नंबर होता था, आप पहले वो नंबर डायल करो और फिर जिसको फोन लगाना है कर लो। तो अगर आप फोन लगा लोगे उस व्यक्ति को तो पैसा एसटीडी वाले को आपको नहीं देना पड़ेगा, वो आपके प्रीपेड कार्ड से कट जाएगा। ठीक, तो ये होता था, बिल्कुल होता था। फॉर मेकिंग पेमेंट्स, हाँ पेमेंट करने में करते हैं, तो आंसर हो गया डी फॉर ऑल। अगर आपको ये बीच वाला नहीं भी पता हो बेटा, ये वाला, अगर ये बीच वाला नहीं भी पता हो आपको तो भी टेंशन नहीं है। मेकिंग पेमेंट भी सच है, परचेज भी सच है, तो आंसर डी आना ही है। हमेशा ऑल वाले क्वेश्चन में एक आध ऑप्शन ऐसा होता है जो नहीं बनता, और वो इसीलिए बनाया जाता है कि आदमी उस पर ही फोकस करे कि मेरे से नहीं बन रहा, नहीं बन रहा, और क्वेश्चन अटके। बल्कि उस पर फोकस करने की बजाय बाकी दो सॉलिड है तो ऑल के अलावा ऑप्शन ही नहीं बचता। अगला सवाल बेटा, what is the full form of E R net? E R net का पूरा नाम क्या है? E R net education and research network 1986 में स्थापित किया गया था। शिक्षा और अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए <laughs> सभी बड़े-बड़े एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को जोड़ने का कार्यक्रम ई आर नेट ने किया।
Educational and research network, answer हो गया ए फॉर आगरा। ऐसे क्वेश्चन में आगे जाने की जरूरत ही नहीं है अगर सटीक आंसर पहले ही मिल जाता है तो। ठीक, अगले सवाल पे आते हैं बेटा। अच्छा, अपने हिस्से के सवाल इतने ही थे यूनिट सेवन और नाइन के। मैं बुलाना चाहूंगा हमारे अर्थशास्त्र इकोनॉमिक के विषय विशेषज्ञ को, तो गुरुजी आए और आपको आगे का मॉडल पेपर डिस्कस करें। तब तक के लिए मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद सर। जैसा कि मॉडल पेपर सिक्स की बात कर रहे थे और मॉडल पेपर सिक्स में जो इकोनॉमिक्स का पोर्शन है वह मैं कवर कर रहा हूँ। तो बात करते हैं इकोनॉमिक्स में या क्वेश्चंस के। तो सबसे पहले आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट में ही इकोनॉमिक्स दिया हुआ है और इसमें है which of the following is not the function of RBI. निम्न में से आरबीआई का कार्य नहीं है। जैसा कि आपके साथ डिस्कस, अगर मैराथन क्लास आपने देखी हो तो आरबीआई के कार्यों के बारे में हमने बात की है। Foreign exchange management and control, foreign exchange and management control यह आरबीआई के कार्यों में है या नहीं है, तो अगर सीधी सी बात कही जाए तो आरबीआई के कार्यों में इसे मेंशन किया गया है। दूसरी बात है क्रेडिट कंट्रोल, साख का नियंत्रण, साख का नियंत्रण यह भी यानी ऋण का नियंत्रण करना इसका भी कार्य है, यानी यही मॉनेटरी पॉलिसी जितनी भी मौद्रिक नीतियां हैं, मौद्रिक नीतियों में ही क्रेडिट कंट्रोल का कार्य, मात्रात्मक मौद्रिक नीति और गुणात्मक मौद्रिक नीति, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव जो पॉलिसी है, इनके माध्यम से ऋण का नियंत्रण करने का प्रयास करती रहती है। प्रतिभूति बाजार का नियमन, अंतिम ऋणदाता, अंतिम ऋणदाता यही आरबीआई है। और ये जो प्रतिभूति बाजार की बात की जाए सिक्योरिटी मार्केट के बारे में, सिक्योरिटी मार्केट का रेगुलेशन जो है security and exchange board of India SEBI के द्वारा किया जाता है। यानी ये तीन तो इसके आरबीआई के फंक्शन थे और यह यह सेबी का काम है, ना कि आरबीआई का काम है, इसलिए आंसर इसमें से बिल्कुल सी सही होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। When was the fiscal responsibility and budget management act passed? 2005, 2, 3 and 4। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम कब पारित हुआ था? तो राजकोषीय बजट, राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन की बात की जाए तो राजकोषीय रूप से जो रेवेन्यू डेफिसिट था, राजस्व घाटा, राजकोषीय घाटा और सारी बजट को संतुलित रूप से प्रदर्शित करने के लिए, जैसा कि पिछले कुछ समय से इन की मात्रा में वृद्धि होती जा रही थी, तो एक लिमिट डिसाइड करने के आधार पर एक नियंत्रित मात्रा में रेवेन्यू डेफिसिट साथ साथ राजकोषीय घाटा यानी फिस्कल डेफिसिट, इन सबको कंट्रोल करने के लिए एफआरबीएम एक्ट में यानी सुधार के लिए राजकोषीय उत्तरदायित्व के लिए कुछ एक्ट प्रावधान लाया गया और इस प्रावधान को दो हज़ार तीन में, 2003 में लाया गया था। अगली बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which are the following characteristic is considered in the context of foreign direct investment in India? FDI के संदर्भ में पूछा है, एफडीआई के बारे में बात की गई है कि प्रत्यक्ष विदेश निवेश के संदर्भ में निम्न में से कौन सी विशेषता मानी जाती है, यानी इसकी कैरेक्टरिस्टिक पूछा हुआ है। यह मूलतः सूचीबद्ध कंपनी में पूंजीगत साधनों द्वारा किए जाने वाला निवेश है, पूंजीगत साधनों द्वारा किए हुए। यह मुख्यतः ऋण सृजित न करने वाला, ऋण ये नहीं, it is mainly a capital inflow and not credit creation. यह ऋण के नहीं, ये तो इन्वेस्टमेंट है, तो ये बिल्कुल सही है, इन्वेस्टमेंट है। यह एक ऐसा निवेश है जिसमें ऋण समाशोधन अपेक्षित है, ये ऋण समाशोधन नहीं है। यह विदेशी संस्थागत निवेशकों द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों में नहीं, ऐसा नहीं है। इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है कि ऋण सृजित नहीं करता है। दो प्रकार से फॉरेन कैपिटल इंडिया में आती है, एक डेब्ट के माध्यम से, एक इन्वेस्टमेंट के माध्यम से। डेब्ट और इन्वेस्टमेंट के माध्यम से। डेब्ट यानी बहुपक्षी मल्टीलेटरल एग्रीमेंट कर सकते हैं, एक पक्षी यानी एक देश से कर सकते हैं, बायलेटरल और मल्टीलेटरल। और यहाँ पर बहुत से ऐसे हैं जो एनआरआई के इन्वेस्टमेंट हैं, एनआरआई डिपॉजिट, एनआर डिपॉजिट्स की बात की जाए तो एनआर डिपॉजिट को भी डेप्ट में रखा जाएगा, जबकि इन्वेस्टमेंट में एफडीआई की बात की जाए तो ये ऋण नहीं है, ये एक इन्वेस्टमेंट है। तो इसमें से बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। In which five year plan drought prone area programme was started to overcome the problems of drought affected areas? Second five year plan सूखाग्रस्त क्षेत्रों के दूर करने के लिए सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम। सूखा प्रवण क्षेत्र बात की जाए पांचवी पंचवर्षीय योजना की, पांचवी पंचवर्षीय योजना में जहां गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ मुख्य उद्देश्य के रूप में रखा गया था और गरीबी हटाओ नारा के अंतर्गत गरीबी हटाओ नारा 1974 टू 1979 तक के लिए जो यही स्कीम योजना आई थी पंचवर्षीय योजना, इसी में कहा गया कि सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम का संचालन किया गया था। और इस पांचवी पंचवर्षीय योजना को 78 में ही मोरारजी देसाई सरकार के द्वारा रोक दिया गया था और अनवरत योजना 78 से तिरासी के लिए लाई गई थी, जिसे आगे चल करके 1980 में इंदिरा गांधी सरकार के द्वारा रोक दिया गया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगले क्वेश्चन में आपके करंट अफेयर्स के सेशन आ जाते हैं। करंट अफेयर्स सेशन के अंतर्गत क्वेश्चंस जो हैं इनमें दिया है Amchang wild life sanctuary. Amchang wild life sanctuary में हाथियों का और मानव का संघर्ष चल रहा था, बहुत ज़्यादा हाथियों का उपद्रव था और इसके लिए ये बहुत चर्चित रहा है न्यूज में, बहुत ज़्यादा काफ़ी चर्चित रहा है। और यह जो है अभी असम में इसकी स्थिति है, तो यह बहुत ही फेमस ऐसे अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान जो चर्चा में रहे हैं उनके बारे में क्वेश्चन लगातार बनते रहे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Where was the first round table conference? एक नाम दिया है गोलमेज 1931-32। तीन गोलमेज सम्मेलनों की बात की जाए तो आपको याद होगा कि गोलमेज सम्मेलन इतिहास से संबंधित है और इसी तरह से हिस्ट्री के टॉपिक से आपका रिलेटेड है। और यहाँ पर पूछा गया है इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया है। हाल ही में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया, पूछा गया है कि कहाँ पर आयोजित किया गया है, तो बेसिक न्यूज में था, करंट अफेयर्स में या फैक्चुअल डाटा के रूप में न्यू दिल्ली में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन भारत और न्यूजीलैंड के बीच में किया गया। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, which state has got the first position in the field of environment in the state of India's environment 2023 in figures report. State of India's environment 2023 in figures report में पर्यावरण के क्षेत्र में पूछा गया है, पर्यावरण के क्षेत्र में किसे पहला पुरस्कार प्राप्त हुआ है, पहला स्थान कि, किसे प्राप्त हुआ है। तो बात की जाए क्वेश्चन नंबर 75 की, 75 क्वेश्चन में आपको बताया गया कि यहाँ तेलंगाना जो राज्य है, तेलंगाना राज्य को अभी अभी रिपोर्ट में पर्यावरण के क्षेत्र में इसे अवार्ड मिला है और इस अवार्ड से इसे सम्मानित किया गया है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, Which state has got the first position among the big state category? बड़े राज्यों के समूह में किसे अभी अभी फूड सिक्योरिटी के क्षेत्र में बड़े राज्यों के संदर्भ में हमारी अगर करंट अफेयर्स की बुक देखें तो टॉप न्यूज में ही दिया हुआ है कि टॉप न्यूज में यहाँ केरल की बात की जाए तो केरल को पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक का जो डाटा दिया गया है इसमें केरल को बड़े राज्यों की सूची में पहला स्थान दिया गया है, केरला इसमें पहले स्टेट पहले रैंक पर है। Which is the first state in the country to release district good governance index? जिला सुशासन सूचकांक जारी करने वाला, बात की जाए तेजी से बढ़ते हुए राज्य की, तेजी से बढ़ते हुए यूटी की, केंद्र शासित प्रदेश की बात की जाए आफ्टर 370 का 370 समाप्त होने के बाद, आर्टिकल 370 समाप्त होने के बाद तेज गति से परिवर्तन के क्षेत्र में और विकास के क्षेत्र में तेज गति से आगे बढ़ रहा है जम्मू कश्मीर। और जम्मू कश्मीर में नए इनोवेशन बहुत अच्छे तरीके से हो रहे हैं। यहाँ बात की जाए मनोज सिन्हा साहब, उपराज्यपाल जो हैं मनोज सिन्हा साहब जम्मू कश्मीर, तो यहाँ जम्मू कश्मीर ने अभी जिला सुशासन सूचकांक जारी करके करने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। किसे, किसके द्वारा हाल ही में जूली लद्दाख नामक आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया गया? Who has recently launch an outreach program named Julie Ladakh? नौसेना, वायुसेना, थल सेना और डीआरडीओ। बात की गई कि भारतीय नौसेना ने राज्य के सेवा क्षेत्र में जागरूकता बढ़ाने के लिए, यानी लद्दाख में इस क्षेत्र में जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए युवाओं में इसके लिए एक कार्यक्रम लॉन्च किया गया है। और युवाओं में जो कार्यक्रम लॉन्च किया गया है तो इसके अंतर्गत बात की जाए कि नौसेना, इसका नेवी ने ऐसा कार्यक्रम इस क्षेत्र में चलाया है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Which cricket team has recently won the title of World Test Championship 2023? ये तो भूल ही नहीं सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 209 रन से हरा दिया था। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 209 रन से हरा दिया था। और ओवल, लंदन की बात की जाए, लंदन के ओवल में यह टेस्ट चैंपियनशिप का संस्करण हुआ था और भारत इसमें पराजित हो गया था।
Who has got the first place in the overall ranking in the recently released National Institute Ranking Framework for the year 2023? हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क में किसे पहला स्थान प्राप्त हुआ? तो बात की जाए कि आईआईटी मद्रास की, आईआईटी मद्रास को यहाँ जो राष्ट्रीय संस्थान की रैंक, रैंकिंग फ्रेमवर्क आई है उसमें इसे पहला स्थान दिया गया है। Which district of Maharashtra state has been recently renamed as Ahilyabai Holkar Nagar? अभी अभी गवर्नमेंट ने वहां का कुछ जगहों का नाम बदल करके ऐतिहासिक रूप से बात की जाए अहमदनगर का नाम बदल करके अभी अभी अहिल्याबाई होलकर नगर के नाम से कर दिया गया है। तो यह अहिल्याबाई होलकर नगर अहमदनगर के नाम। अगला, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य, राज्य किसे चुना गया है? Which state has been selected as the best state? मध्य बात की जाए कि चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में मध्य प्रदेश ने, मध्य प्रदेश को पहली रैंक दी गई है। यह आपके लिए करंट अफेयर्स में अच्छा है कि मध्य प्रदेश इस पे आगे आता जा रहा है। बात की जाए कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की, तो मेंस बैचेस की, MPPSC का टारगेट जो मेंस बैच है 2023 के लिए 4 जनवरी से लॉन्च किया जा रहा है। मेंस पेपर थर्ड जो सबसे बड़ी समस्या आपके साथ है, 8 जनवरी से इसके लिए बैच चालू किया जा रहा है। आंसर राइटिंग के लिए 4 तारीख से, 4 जनवरी से इसके लिए बैच चालू किया जा रहा है। संस्थान में, हमारे इंस्टीट्यूट में दोनों separate Hindi medium, English medium, best faculties के साथ and CRT based foundation course के साथ, अपडेटेड नोट्स के साथ सारी क्लासें चलती हैं। और भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे सेंटर पर और हमारे नंबर पर कभी भी और क्यूआर कोड पर कभी भी लॉगिन करके आप सीधे सीधे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बात की जाए आगे के लिए तो अगले पेपर्स पर आपके साथ लगातार रूबरू होते हैं। अभी से लगातार तैयारी को और बेहतर करिए, जो पढ़ा है उसे ही रिवीजन करिए। आपको भविष्य के लिए शुभकामनाएं। Thank you.